कुछ करिए कुछ करिए, नस नस मेरी खोले, हाय कुछ करिए। कुछ करिए कुछ करिए, बस बस बड़ा बोले, अब कुछ करिए।
आ जाओ फटाफट से आ जाओ यार, सॉन्ग एंजॉय करो और फटाफट से आ जाओ।
ओ कोई तो चल जिद फड़िए, तू बेतरिए या मरिए, हाय कोई तो चल जिद फड़िए, तू बेतरिए या मरिए।
बड़ी मुश्किल से लाइव आया हूं, कुछ टेक्निकल इशू हो गया था।
चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे India.
Hello जी, हेलो हेलो हेलो, कैसे हो आप लोग? तो उम्मीद है सब बहुत अच्छे होंगे यार, और सब अपने घर पे सेफ होंगे। Sir one of the one of the toughest chapter in the JIGL. Toughest में ऐसे नहीं बोलूंगा कि सर टफ का मतलब चैप्टर टफ है, नो सर, इस चैप्टर के अंदर ना बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, बहुत सारी। एक बात तो मैं बता दूं सर, इस चैप्टर के अंदर अमेंडमेंट भी है जो आईसीएसआई ने अब तक अपने मॉड्यूल में नहीं डाली है जी। But yes I assure you यार, इतना होमवर्क किया है आप लोगों के लिए, इतना होमवर्क किया है, लड्डू बन जाएगा ये चैप्टर आप लोगों के लिए, मतलब just like a cake walk. इतना जबरदस्त तरीके से आप लोगों के लिए मेहनत किया सर इस चैप्टर में। पूरी रात बैठ के सर इसके नोट्स आप लोगों के लिए मैंने सिंप्लीफाइड किए एंड then आप लोगों को मैंने शेयर किया। अच्छा, तो रेगुलर लेक्चर वाले नोट्स नहीं है ये, इसमें मैं जस्ट नीचे ना शील्ड लिखना भूल गया, तो आप इस चीज से कंफ्यूज मत होना कि इसमें मैं शील्ड लिखना भूल गया एंड then phone number इसमें डालना भूल गया मैं, तो फोन नंबर अभी डाल देता हूं। तो बच्चों को लग रहा है कि सर रेगुलर वाले तो नहीं है, रेगुलर वाले तो सर इसके मेरे 31 पेजेस के नोट्स हैं, ठीक है ना। फटाफट से यार, फटाफट से ज्वाइन कर लो। तो एक बात मुझे बता दो, क्या इस चैप्टर में आप लोगों को कोई दिक्कत है? पहली बात तो मैं बता दूं sir, each and every case laws sir जो मैंने इस पीडीएफ में दिए हैं वो सारे केस लॉज इन डिटेल होंगे सर। यस, अब तक मैंने ना केस लॉज पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया है, बट आज के चैप्टर्स के मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क कर लेना सर। आईसीएसआई का one of the favourite chapter है। आईसीएसआई इसको कंपनी लॉ में भी पूछ लेती है, आईसीएसआई इसको आपको जीआईजीएल पेपर में भी पूछ लेती है। तो one of the important chapter, one of the, मैं कह रहा हूं सर स्ट्रेटेजी वाले चैप्टर है और स्ट्रेटेजी भरपूर बनाई है आप लोगों के लिए मैंने इसमें। क्या आप लोगों को जरा सा भी इस चैप्टर में प्रॉब्लम है? कम ऑन गाइस, स्टार्ट करने से पहले मैं कम से कम, मैं देखो बीइंग अ डॉक्टर, इस टाइम पे हम लोग डॉक्टर हैं, टीचर डॉक्टर, तो पहले मुझे आप लोगों की दवा वो तो पता हो ना कि आप लोगों की प्रॉब्लम क्या है। सर बताओगे मुझे? अरे भाई सो लिए बहुत, सो दो घंटे तीन घंटे कोई दिक्कत नहीं है यार।
सर घर में शादी है इसलिए सोए नहीं, कोई बात नहीं, नींद उसे आती है जिसका अभी टारगेट अचीव हो चुका हो, और अभी हमारा अचीव नहीं हुआ है, अभी बहुत कुछ बाकी है उस टारगेट में। तो फटाफट से मुझे बता दो, क्या आप लोगों को इस चैप्टर में कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी प्रॉब्लम है? मैं उसी अप्रोच के साथ फिर इस चैप्टर को लेके चलूंगा। थोड़ा थोड़ा ही आता है सर, पहले बीमारी पता कर लूं ना, बच्चा बोला सर पहले बीमारी पता कर लो, तो नालायक बच्चों फटाफट से अपनी बीमारी बता दो, फटाफट से बीमारी बता दो। सर बोर करता है चैप्टर, मैं आपको वादा करता हूं ये चैप्टर बोर नहीं, आज के बाद आफ्टर कंप्लीटिंग 2 आवर्स, सर 2 घंटे आप लोगों के लूंगा इस चैप्टर में, 2 घंटे के बाद ये चैप्टर से आप प्यार करने लगोगे, बोर नहीं, ये मैं वादा करता हूं भाई, मेरा साथ देना, ये मेरा वादा है, बोर नहीं होगे, प्यार करने लगोगे इस चैप्टर से, ये मेरा वादा है। बस आप लोगों के पे डिपेंड करता है सर आप कितना साथ मेरा देते हो। बस लगे रहना यार, आज चैट बॉक्स ना भर देना, मतलब अपनी एनर्जी जितनी है ना झोंक दो सारी, फटाफट से मुझे बता दो। लर्न भी नहीं होता सर, लर्न वगैरह में सर दिक्कत आती है, अब डिटेल में पढ़ना है। आज मैं इस चैप्टर को पूरा डिटेल में पढ़ाऊंगा, आप टेंशन मत लो। आपको रेगुलर क्लास भी कहीं से ली होगी, आपने सेल्फ भी किया होगा। सर मैं कह रहा हूं सर नजारे आ जाएंगे आज इस चैप्टर के अंदर, आपको ना ये पता लग जाएगा कि हाँ सर जेआईजीएल भी इस तरीके से पढ़ा जाता है। सर लर्न नहीं होता ना, बस कोई बात नहीं, मैंने एक प्रॉब्लम आप लोगों की लिख ली, सर लर्न नहीं होता। आज ये आज की हमारी क्लास तब खत्म होगी जब हर बच्चे को ये चैप्टर लर्न हो जाएगा, वादा है मेरा। बस ये पढ़ाई नहीं सर छोड़ दिया हो ना, नहीं स्वाति बहुत गलत जा रहे हो आप, नो चैप्टर नहीं छोड़ना कोई भी। अगर आप चैप्टर छोड़ के जा रहे हो तो आप मैदान में अपने अस्त्र कम लेके जा रहे हो, और ये नहीं पता किस टाइम पे कौन सा, कौन सा ब्रह्मास्त्र, जरूरी नहीं है ऑलवेज ब्रह्मास्त्र ही आपको जंग जितवाता है, नो, कई बार, कई बार हमें नॉर्मल, नॉर्मल एक भाला भी जंग जितवाता है। तो आप ये छोड़ के कभी मत जाना कोई चैप्टर भी। कम ऑन, फटाफट से मुझे बता दो। तो हर बच्चे को ही मोस्टली सर इस चैप्टर में प्रॉब्लम है, मोस्टली बच्चे को इस चैप्टर में प्रॉब्लम है जो मैं देख पा रहा हूं सर। ये चैप्टर कंपनी लॉ में भी है, जीआईजीएल में भी है, बट आईसीएसए ने थोड़ा सा ना आप लोगों के साथ एक गुगली की है सर। जीआईजीएल में इस चैप्टर को ना लेटेस्ट नहीं डाला, जीआईजीएल में अमेंडमेंट करके नहीं डाला, but I am with you people, मैंने उस चैप्टर की पूरी अमेंडमेंट की है। जो बच्चा यूट्यूब फैमिली का देख रहा है, रेगुलर वाले बच्चों को मैंने सारी अमेंडमेंट करके दिया है, बट जो बच्चा यूट्यूब फैमिली का देख रहा है उन लोगों को भी टेंशन नहीं लेने का है, टेंशन सारी मैंने ली है, मैंने आप लोगों को प्रॉपर टाइप नोट्स बना के दिए हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं without wasting any time, full जोश फुल एनर्जी के साथ सर स्टार्ट करते हैं अपना SPECIAL COURT। सर मैं अगर चैप्टर की वेटेज की बात करूं तो 4 टू 16 मार्क्स का सर ये चैप्टर एग्जाम में देखने के लिए मिल जाता है। 4 से 16 नंबर का चैप्टर आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
चले यार, तो ज्यादा समय नहीं लेते हुए स्टार्ट करते दोस्तों। सर क्या आप लोग, अच्छा बहुत सिंप्लीफाइड वे में यार, कुछ नहीं पढ़ना, बस सब समझना है सर, रट्टे नहीं मारने, समझना है। प्लीज अपने दिमाग को, प्लीज अपने सोनू मोनू जो भी है उसको थोड़ी सी देर के लिए बोल दो, अभी मुझे अपने करियर पे ध्यान देना है, अभी मुझे दो घंटे तीन घंटे परेशान मत करो, उसके बाद आपकी है रात, आराम से बात करना। चलो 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 चलो। अच्छा पहले ना मुझे एक बात बता दो सर, जो ट्रिब्यूनल है, ट्रिब्यूनल सर, जो ट्रिब्यूनल वर्ड है ना सर, पहली बात ये ना इनिशियली कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था सर। जो ट्रिब्यूनल्स हैं सर, ट्रिब्यूनल्स का मतलब आप सबको पता है सर, वो घिसी पिटी line, that is quasi judicial, फटाफट से बोल दो बॉडी, बोल सकते हैं जी। ट्रिब्यूनल को हम क्वासी जुडिशियल बॉडी भी बोल सकते हैं ना जी। <laughs> चलो, क्या सर हम इसको एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल भी बोल सकते हैं? कम ऑन, मुझे बता दो। कोई बात नहीं, टेस्ट वेस्ट देते रहना यार जब देना है, पहले क्लास लो, नालायक टेस्ट देना है, सारे दिन टेक्स्ट पढ़ते रहो, जेएजएल भी पेपर है नालायक बच्चे, पहले ये कर लो, मैं पूरा कर दूंगा उससे पहले, टेंशन मत लो आप। सर नोटिंग करते रहना, जैसे मैंने लिमिटेशन एक्ट में आप लोगों को दिखाया था ना कि लेवल क्या होता है सर पढ़ने का, ये चैप्टर में उससे भी बढ़िया लेवल जाने वाला है, नोटिंग करते रहना अगर अभी करना है तो, वरना आफ्टर क्लास देखो अगर आप नोट करोगे तो फिर मुझे बोलोगे सर रुक जाओ रह गया। आफ्टर क्लास आप लोग आराम से नोट कर लेना, मैं प्राइवेट नहीं करूंगा अभी इस क्लास को, टेंशन मत लो, ठीक है जी। सर अभी इधर ध्यान दो सर, एक बात आपको पता है सर, कॉन्स्टिट्यूशन ने तीन बॉडी बनाई है जी, मेरी बात की तरफ ध्यान दो, कॉन्स्टिट्यूशन ने तीन बॉडी बनाई है जी। सर सबसे पहली बॉडी आपको सबको पता होगा सर, लेजिस्लेचर यानी लेजिस्लेटिव बॉडी। सर दूसरी आपकी बनाई है जी एग्जीक्यूटिव बॉडी। सर तीसरी आपकी कौन सी बनाई है जी, जुडिशरी बॉडी, सब बच्चों को पता है जी। सर सबको सबके फंक्शंस भी पता है, काम भी पता है, ज्यादा समय नहीं लूंगा आपका। तो एक बात मुझे बताओ, क्या इसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव यानी जो गवर्नमेंट हमारी होती है, जो सत्ता में हमारी होती है मोदी गवर्नमेंट, क्या इसको हम एग्जीक्यूटिव बॉडी बोलते हैं? सर यूजुअली इसका काम क्या होता है, देखो इसका मेन फंक्शन क्या होता है, जो लॉ बनाए गए उन लॉज को इंप्लीमेंट करना, एनफोर्स करने में हेल्प करवाना मेनली ये काम होता है। सर जुडिशरी का क्या काम होता है सर, अगर कोई भी डिस्प्यूट हो गए तो उन डिस्प्यूट में इंटरप्रिटेशन करना, उन डिस्प्यूट को रिजोल्व करना, डाउट्स को क्लियर करना लोगों के बीच में नॉर्मली जुडिशरी का ही काम होता है। बट एक बात आपको पता है सर, एक बात हमें पता है sir, more than 3 crore cases, more than 3000 crore cases sir India में पेंडिंग है। तो क्या मैं बोल दूं due to overload of cases, due to trunk load of cases, sir इतने सारे केसेस भारत में पेंडिंग है। कम ऑन गाइस, मुझे आंसर दो sir, judiciary system already overburden चल रहा है सर, जुडिशरी सिस्टम ऑलरेडी ओवरबर्डन चल रहा है, तो सर ये कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रॉब्लम समझी। इनिशियली सर कॉन्स्टिट्यूशन ने ट्रिब्यूनल नामक कोई भी शब्द को जन्म नहीं दिया था सर। इनिशियली कॉन्स्टिट्यूशन ने ट्रिब्यूनल जैसी कोई बात ही नहीं की थी, उन्होंने सारी होल सोल जो पावर थी ना सर, जो मैटर डिसाइड करने की, डिस्प्यूट्स को रिजोल्व करने की जो होल सोल पावर थी वो दी थी सर किसके कंधों पे? जुडिशरी के कंधों पे सर वो पावर को सौंपा गया था। लेटर ऑन सर जिसको बोल सकता है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, हाँ जी गाइस मुझे बताओगे लेटर ऑन सर जिसको हम बोल सकते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, जिसका नाम हमने दिया था मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, कोई भी बच्चा मुझे बताएगा सर वो क्या था? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट बिल आया था सर कॉन्स्टिट्यूशन का। जब sir forty second time amendment आई कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, तो सर पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन ने सर ट्रिब्यूनल नामक शब्द को इंट्रोड्यूस किया कॉन्स्टिट्यूशन में और बोला पार्लियामेंट, कम ऑन गाइस बहुत ध्यान से देखना, बोला पार्लियामेंट लॉ बनाकर सर कोई भी लॉ बनाकर उस पर्टिकुलर लॉ के लिए, उस स्पेसिफाइड लॉ के लिए जो लॉ बनाया है उसके लिए sir statutory body, come on guys, एक अलग से एक स्टेचुरी बॉडी, एक अथॉरिटी सर जिसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव भी नाम देते हैं, एक स्टेचुरी बॉडी बनाएगी सर, उस पर्टिकुलर लॉ को वो क्या करेगी, गवर्न करेगी। उस पर्टिकुलर लॉ के सारे डिस्प्यूट्स सर वो कहां जाएंगे, स्टेचुरी बॉडी के पास। सर इसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी भी बोल देंगे। सर अब अलग से तो कोई बॉडी नहीं लाई जाती सर, इसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स भी बोल देंगे। तो कम ऑन गाइस, जैसे कि मैंने इसका नाम बोला क्वासी, सर क्वासी का मतलब क्या होता है? क्वासी का मतलब सर, क्वाजी का मतलब क्या होता है? Quasi, come on guys, sir quasi का होता है which seems like a court but actually not. Sir वो दिखने में तो कोर्ट है बट एक्चुअली कोर्ट नहीं है, उसके लक्षण, उसके देखने में, उसको देख के आपको ऐसा लगेगा कोर्ट है but actually not. Which seems, which seems like a court, which seems like a court. Sir याद रखना एग्जाम में आप लोगों को ये चैप्टर इतना इजी हो जाएगा, इतना इजी हो जाएगा सर। मेहनत की है आप लोगों के लिए, इतनी मेहनत की है, इतनी मेहनत की है कि सर इस चैप्टर का लेवल ही नहीं छोड़ा आप लोगों के लिए। अब देखना इस दो घंटे के बूस्टर सेशन के बाद आप लोग का चैप्टर का फियर खत्म हो जाएगा यार, और हर बच्चा कमेंट करके जाएगा सर बाद में, जो नीचे कमेंट्स होते हैं, ये लाइव कमेंट नहीं कि सर मजा आ गया, which seems like a court but actually not.
सर देखने में तो कोर्ट लग रही है बट नहीं है। तो सर जब एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी को कुछ जुडिशियल फंक्शंस को डेलीगेट कर दिया जाता है कि सर आप कौन से फंक्शंस को डेलीगेट, किसी पर्टिकुलर एक्ट के, जो प-, अभी बताया ना आपको, किसी पर्टिकुलर लॉ के अंदर अब जो भी मैटर्स होंगे सर वो स्पेशल पावर, वो स्पेशल लॉ सर आपको पावर डेलीगेट कर दी गई है। वैसे तो कोर्ट के पास पावर है, सारी जनरल पावर है कोर्ट के पास, अभी बात करूंगा, बट कुछ पर्टिकुलर स्पेसिफिक मैटर के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी आपको कोई पावर हम एंटरटेन करते हैं, आपको कोई पावर हम डेलीगेट करते हैं, आपको कोई पावर्स के लिए हम ऑथोराइज करते हैं। तो सर उस पर्टिकुलर एक्ट में जिसके लिए आपको ऑथोराइज किया है, उन पर्टिकुलर मैटर्स के लिए, उन पर्टिकुलर केसेस के लिए सर जब आपको ये पावर ऑथोराइज की गई है उसको बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। सर ये कोर्ट नहीं है, इसलिए वर्ड यूज किया ट्रिब्यूनल, इसलिए वर्ड यूज किया tribunal, quasi tribunal, quasi judicial body. Court तो नहीं है बट कोर्ट जैसे दिखने वाले फंक्शंस परफॉर्म करेगी। समझ में आ गई जी? तो सर क्वासी जुडिशियल बॉडी यानी ट्रिब्यूनल क्या-क्या फंक्शंस कर सकती है? सर ये जज करेगी, कोई मैटर आएगा तो उसको देखेगी पहले। सर और क्या कर सकती है सर, ये और क्या करेगी जी, एडजुडिकेट करेगी, डिसाइड करेगी सर उस मैटर को एविडेंसेस के बेसिस पे, सर उस मैटर को विटनेसेस के बेसिस पे, एंड then उसके बाद क्या करेगी सर, डिटरमाइन करेगी। हाँ सर फाइनली डिसीजन लेगी by way of order. Sir determine करेगी पार्टीज ने जो क्लेम किए हैं। याद रखना ट्रिब्यूनल कभी भी डिक्री पास नहीं कर सकती जी, ट्रिब्यूनल कभी भी डिक्री पास नहीं कर सकती। ट्रिब्यूनल जो ऑर्डर देगी, जो जजमेंट देगी, उसको बोलते हैं ऑर्डर। सर ट्रिब्यूनल के डिसीजन को क्या बोलते हैं, ऑर्डर। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि कॉन्स्टिट्यूशन ने भी इस बात को समझा, जो ओवरबर्डन थी हमारी judiciary system, trunk load of cases था सर जुडिशरी सिस्टम पे, सर उसको कम करके कोर्ट सिस्टम को, अ, ट्रिब्यूनल सिस्टम को एंटरटेन किया गया। मुझे बता दो सर, क्या आप लोगों को ट्रिब्यूनल का मतलब समझ में आया, कोर्ट का मतलब समझ में आया? सर कोर्ट का मतलब क्या, जिसको सर जुडिशियल में, क्या मैं बोल दूं सर ट्रिब्यूनल क्यों लाया गया? सर ट्रिब्यूनल को लाने के पीछे वजह यह भी थी, एक स्पीडी डिस्पोजल ऑफ केसेस होंगे सर। सर क्योंकि कोर्ट में इतने सारे मैटर पेंडिंग है, केसेस को डिस्पोज ऑफ करने में टाइम लगेगा, तो स्पीडी डिस्पोजल करने के लिए जरूरी था सर। लेस फॉर्मल वे चलेगा सर, यहां उतना फॉर्मली काम नहीं होता, लेस फॉर्मल वे है और लेस एक्सपेंसिव वे है सर, लेस फॉर्मल वे है, लेस एक्सपेंसिव वे है, तो सर स्पीडी डिस्पोजल होगा, फॉर्मल वे थोड़ा सा कम होगा, एक्सपेंसिव वे कम होगा। सर क्या मैं बोल दूं मोर रिलैक्स्ड मैनर में, सर बहुत लड्डू एक चिंदी वाले कामों में सर मोर रिलैक्स्ड मैनर में सर आपका डिस्प्यूट को रिजोल्व कर दिया जाएगा। मोर रिलैक्स्ड मैनर में सर आपके डिस्प्यूट को रिजोल्व कर दिया जाएगा।
सर ये तीन चार बात अगर एग्जाम में आती हैं, क्यों लाया गया सर? स्पीडी डिस्पोजल करना जरूरी था due to the trunk load of cases, overburden of the cases of the court judiciary system. Sir less formal चलता है, लेस एक्सपेंसिव चलता है, मोर रिलैक्स्ड मैनर चलता है। सर कोर्ट में थोड़ा सा ना ज्यादा फॉर्मल वे में जो डिसीजन दिए जाते हैं सर, उस चीज को दूर करते हुए सर हम ये लेस फॉर्मल वे का हमने ऑप्शन दिया। कोर्ट डिक्री पास करती है जी। नोट्स यार मैं कल ही शेयर कर चुका हूं, TELEGRAM में भी किए मैंने, अमृता TELEGRAM में भी शेयर किए हैं, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर किए हैं जी। तो नोट्स तो अभी आपको नहीं पूछने चाहिए थे भाई लोग, ठीक है। तो नोट्स के लिए आपको परेशान नहीं होना यार, नोट्स तो मैं पहले ही शेयर कर दिया, आज तो बहुत देर पहले कर दिया था मॉर्निंग में ही। तो एक बार मुझे बता दो यार, इतना समझ में आ गया क्या? ये जो मैंने आप लोगों को एक पूरा एक बेसिक दे दिया, ट्रिब्यूनल, कोर्ट, ट्रिब्यूनल्स क्यों आई, क्या इतना समझ में आ गया? कम ऑन, एक छोटी सी चीज और मुझे बता दो, एक छोटी सी चीज और बताना चाहता हूं सर, लाइक जो हमारी कोर्ट्स हैं, कोर्ट्स, अभी डिफरेंस की बात करेंगे, इनके बीच में भी डिफरेंस की बातें हुई नहीं है, करेंगे सर। जो कोर्ट्स है हमारी courts, come on guys, sir courts को क्या मैं बोल सकता हूं जनरल पावर दी गई है, जनरल पावर्स। सर कोई भी सिविल नेचर का मैटर हो, आपने पढ़ा होगा, अगर वो सिविल कोर्ट है तो जो भी सिविल नेचर का मैटर हो, सेक्शन 9 ऑफ द सीपीसी पढ़ा है ना, एवरी सिविल नेचर का मैटर की ट्रायल कहां जाएगी सर? पहले सिविल कोर्ट पे। सर जो भी क्रिमिनल नेचर का मैटर हो सर वो कहां जाएगा सर? क्रिमिनल कोर्ट्स पे। तो सर उनके पास एक जनरल पावर, क्या आपको बता सकते हैं कि बस इन इन मैटर से रिलेटेड आपके पास पावर? आंसर इज नो। एक जनरल पावर है, अगर कोई भी पर्सन एग्रीव्ड है सिविल नेचर के मैटर में तो जाएगा सिविल कोर्ट पे, क्रिमिनल नेचर के मैटर से एग्रीव्ड है तो कहां जाएगा जी? क्रिमिनल कोर्ट्स पे। बिल्कुल बिल्कुल तन्नू सही बोल रहे हो जी आप, ऑर्डर होता है, ट्रिब्यूनल्स ऑर्डर देते हैं। क्या मुझे बताओ क्या जनरल पावर है? क्या sir whole power, complete power, sir पूरी पावर होती है कोर्ट के पास, जो भी एक जितनी भी एक पावर जुडिशियरी सिस्टम में है। बट सर ट्रिब्यूनल के पास ऐसा नहीं होता। सर ट्रिब्यूनल के पास क्या होता है जी? ट्रिब्यूनल के पास है स्पेशल पावर, ट्रिब्यूनल के पास है जी स्पेशल पावर। कौन से स्पेशल पावर? उस पर्टिकुलर एनेक्टमेंट की। सर जिस एनेक्टमेंट में आपको अपॉइंट किया गया है, आपको ऑथोराइज किया है, उस पर्टिकुलर एनेक्टमेंट। फॉर एग्जाम्पल समझना चाहोगे कौन से? Sir for example company law के अंदर एनसीएलटी, सर सेबी लॉज के अंदर सेबी, कंपटीशन के अंदर सीसीआई, समझ सकते हो ना बात?
तो सर इस तरीके से ये बस अपने लॉ से रिलेटेड या जो लॉ बताए गए हैं, जो उसको पावर दी गई है, उस पर्टिकुलर, उस स्पेशल पावर को ही यूज कर सकते हैं। सर इनके पास जनरल पावर नहीं है, वो सारे मैटर्स इनके पास नहीं आ सकते। समझ में आ रहा है? स्पेशल केसेस को ही डील कर सकते हैं सर ट्रिब्यूनल, बस only special cases. Come on sir, lock कर दूं? एक और बात बता दूं, एक और बात सुनोगे सर? जो कोर्ट्स होती है ना, कोर्ट्स वो क्रिमिनल मैटर्स को भी ले सकती हैं, बट सर जो ट्रिब्यूनल्स होती है ना वो सिर्फ सिविल मैटर्स को लेते हैं सर, वो क्रिमिनल मैटर्स को नहीं ले सकते सर, क्रिमिनल मैटर्स इसके अंदर नहीं आएंगे। समझ में आ गया जी? और सुन लो सर, जो कोर्ट के पास पावर है सर वो इंप्रिजनमेंट भी दे सकती है सर, कोर्ट फाइन भी लगा सकती है, कोर्ट पेनल्टी भी लगा सकती है सर, कोर्ट इंक्वायरी भी कर सकती है, इंक्वायरी आई आएगा सर, कोर्ट इन्वेस्टिगेशन भी कर सकती है सर, कोर्ट अपने खुद के प्रोसीजर्स भी बना सकती है सर, कोर्ट सम्मन भी दे सकती है सर, कोर्ट एविडेंसेस भी ले सकती है। बट सर इसके पास बहुत रेस्ट्रिक्टेड पावर है, क्योंकि मैंने तो आपको पहले ही बोला है वो एक्चुअली में कोर्ट नहीं है, कोर्ट जैसे फंक्शन करती है इसलिए उसको कोर्ट माना गया, जुडिशरी ट्रिब्यूनल माना गया, वरना कोर्ट नहीं है वो। सर ये फाइन नहीं लगा सकती ट्रिब्यूनल, सर ट्रिब्यूनल इंप्रिजनमेंट नहीं दे सकती, ये बात ध्यान रखना सर। हाँ और कुछ फंक्शंस कर लेगी but sir very limited, limited function है सर, वेरी लिमिटेड फंक्शन। हाँ आर्बिट्रेशन का मैटर ले सकती है भानु, ले सकती है, अभी मैं बता रहा हूं, आ रहा हूं उस वाले पॉइंट पे भी ना आ रहा हूं। तो क्या मैं बोल दूं सर ट्रिब्यूनल्स, सर एक टाइप की प्राइवेट ट्रिब्यूनल भी हो सकती है, private like arbitration sir, private tribunals भी हो सकती हैं, लाइक हम अपनी आर्बिट्रेशन की ट्रिब्यूनल्स बना लेते हैं, आर्बिट्रेशन, कॉन्सिलेशन, आर्बिट्रेशन। और कुछ ऐसी जो स्टेच्यूटरी होंगी सर, जो लॉ बना के देता सर, जैसे एनसीएलटी है जी सर, जो पर्टिकुलर लॉ के अंदर बनाई जाती है जी, जैसे एनसीएलटी है जी। समझ में आ गया जी? हाँ, को जो ट्रिब्यूनल्स है ना वो पेनल्टी लगा सकती है, लेकिन फाइन या इंप्रिजनमेंट नहीं लगा सकती, क्योंकि वो काम है सर कोर्ट्स का। और सर याद रखना, फाइन या इंप्रिजनमेंट ऑलवेज क्रिमिनल मैटर में होता है, सिविल मैटर्स में ओनली पेनल्टी होती है जी, पेनल्टी फाइन। अच्छा ये अगर चाहे तो इंस्पेक्शन, इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन भी कर सकती है, वो पावर है, अपने खुद के प्रोसीजर लिख लेंगी, principle of natural justice, evidences को देख लेंगी, वो हो सकता है। अरे ट्रिब्यूनल सारे काम कर सकते हैं, अभी आएंगे फंक्शंस ऑफ द ट्रिब्यूनल आएंगे, जो भी उस पर्टिकुलर लॉ के अंदर जो भी मैटर्स होंगे उन सबको एंटरटेन करेगी, लेकिन क्रिमिनल मैटर्स को नहीं। याद है ना आप लोगों को कंपनीज एक्ट में भी सेक्शन 435 SPECIAL COURT बनाई गई है, क्योंकि सर जो हमारी एनसीएलटी है ना वो सिर्फ सिविल मैटर्स को ले सकती है, तो क्रिमिनल मैटर्स के लिए अलग से फिर हम दोबारा से कोर्ट पे जाएँ, आंसर इज नो सर। हमारे कंपनी लॉ ने ही अपनी खुद की कोर्ट भी बना दी है सर, SPECIAL COURT, SPECIAL COURT. हाँ, तो सीसीआई भी पेनल्टी लगाती है, कोई भी कोर्ट फाइन या इंप्रिजनमेंट नहीं कर सकती, NCLT sorry. Is it okay guys? Lock कर दिया जाए यहां तक? क्या मैं बोल सकता हूं सर यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया दोनों का इंडिविजुअल मीनिंग? सर ट्रिब्यूनल का मतलब भी समझ में आ गया जी, कोर्ट का मतलब भी समझ में आ गया जी। सर समझ में आ गया हर बच्चे को? किसी बच्चे को कोई भी डाउट है जी? हाँ जी, बहुत बढ़िया यार। SPECIAL COURT भी पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो। ये चैप्टर के अंदर लास्ट टॉपिक हमारा SPECIAL COURT ही होगा। बट एक बात याद रखना, इस चैप्टर के अंदर कुछ अमेंडमेंट्स आई हैं, कोइंसिडेंटली आईसीएसआई ने उन अमेंडमेंट्स को अपने सप्लीमेंट में भी कवर नहीं किया था, और इस बार तो सप्लीमेंट आईसीएसआई ने दिसंबर 22 के लिए निकाला ही नहीं है अभी तक। तो दिसंबर 22 के लिए अभी तक कोई सप्लीमेंट नहीं आया जीआईजीएल का। जून 22 के लिए जो सप्लीमेंट आया था सर, उसके अंदर भी आईसीएसआई ने कवर नहीं किया। बट मैंने सर, मैं बच्चे को लेटेस्ट पढ़ाने में बिलीव करता हूं सर, मैंने एमसीए की साइट से जाके सर वो सारा लेटेस्ट जो अमेंडमेंट आपकी दिसंबर 21 में भी आनी चाहिए थी सर, लेकिन आईसीएसआई ने आज तक नहीं डाली अपने मॉड्यूल में सर, वो सारी मैंने कवर की हैं। जो मैं पढ़ा रहा हूं आपको टिल डेट टोटली अमेंडेड और बेस्ट होगा। नो, बिल्कुल ठीक बोल रहे हो वैशाली सर, हम ट्रिब्यूनल के अगेंस्ट हाई कोर्ट में अपील लेके जा सकते हैं, बट अभी इसका एक चार्ट बनाया, बट किसी कोर्ट के अगेंस्ट ट्रिब्यूनल में अपील लेके नहीं जा सकते सर। ये तो वही बात हुई, एक, एक फनी एग्जांपल देके समझाऊं, कोर्ट इज लाइक अ दादाजी, मतलब sorry high court sir, high court is like अ दादाजी। अब जो कोर्ट, जो नॉर्मल कोर्ट हमारे जुडिशियरी सिस्टम है वो है जी पापा जी, और जो ट्रिब्यूनल है ना ट्रिब्यूनल, वो है जी बेटा जी। बात समझ में आ रही है? अगर बेटे को कोई परमिशन लेनी है, बेटा अपने फादर के पास आ सकता है जी, और अगर फादर उसको परमिशन के लिए मना कर दे तो वो उसके बाद दादाजी पे जा सकता है। समझ में आ रही बात? बट ऐसे नहीं है कि फादर को कोई परमिशन लेनी है वो बेटा जी के पास जाएगा। आंसर इज नो। ये अलाउड है, ये रूट अलाउड है। अगर पापा को कोई परमिशन लेनी है ना पापा जी को, तो यहां जा सकता है सर, ये अलाउड है, बट ये आना अलाउड नहीं है। समझ में आ गया? अरे सुप्रीम कोर्ट तो भाई सब कुछ है, भगवान है वो तो। बच्चा बोल रहा है सर फिर सुप्रीम कोर्ट क्या हुई? तो लॉ ऑफ लैंड है, गॉड है सर वो तो, भगवान है सर वो तो हमारे लिए।
ठीक है ना। <laughs> दादाजी प्रिवेल ओवर पापा जी, बहुत बढ़िया यार, समझ में आ गया। तो जो डिसीजन दादाजी देंगे अपील में सर, वो पापा जी के डिसीजन पे भी प्रिवेल हो जाएगा। दिस इज सुप्रीम कोर्ट पर दादाजी। <laughs> बहुत बढ़िया, यहां तक बता दो यार, कोई डिफरेंस, कोई डाउट, समझ, कोई माइंड में कुछ, कुछ गुदगुदी हुई दिमाग में, कुछ गुदगुदी हुई यार? अच्छा, जैसे टैक्स में भी पढ़ते हो ना, आईटीएटी, इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल, सीबीआईडीटी पढ़ते हो ना टैक्स में भी ऐसे। चलिए चलिए भाई लोग, एकदम क्लियर सर। अब दिल थाम के बैठना, ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, मोस्ट इंपोर्टेंट केस लॉज होने वाले हैं sir, important, most important case laws होने वाले हैं सर। याद रखना, पांच केस लॉज हैं हमारे सिलेबस में, पांच केस लॉज सर। उनमें से जो थ्री केस लॉज है ना, वो तो हम पढ़ेंगे डिफरेंस बिटवीन। सर जो तीन केस लॉ हैं वो डील करते हैं जी, बहुत ध्यान से देखना, डिस्टिंग्विश बोल लो है डिफरेंस बिटवीन, बहुत ध्यान से यार, बिल्कुल माइंड को मैप कर रहा हूं, सिलेबस को ऐसे ला रहा हूं माइंड में, ओहो बस ऐसे ही है, ट्रिब्यूनल एंड कोर्ट। सर कौन कौन से केस हैं जो इनके बारे में डिस्टिंग्विश करते हैं जी, पहले फटाफट से देख लो यार, बस केस लॉज के नाम लिखवाना चाहता हूं फटाफट से आप लोगों को, अंदर का कंटेंट पढ़ाऊंगा नोट से। इधर ध्यान दो सर, सर केस लॉज के नाम याद करने, एग्जाम में पांच नंबर का आएगा, लिख लो कहीं। ओ भाई मैंने नोट्स दिए, टाइप मत करो ना, ये नोट्स हैं तो ये टाइप कौन कह रहा है आपको करने के लिए, प्रिंट आउट निकालो इनको। ये नोट्स मैंने शेयर किए तो हैं पहले से ही आप लोगों के लिए, आप लोगों की एसेट है ये, मेरी एसेट नहीं है। इधर ध्यान दो सर, एक केस लो जो इनका डिस्टिंग्विश करता है सर, पांच पढ़ने हैं टोटल इस चैप्टर में अभी हमें, जिनमें से तीन बताते हैं डिस्टिंग्विश सर, दो बताएंगे हमें कि ट्रिब्यूनल कॉन्स्टिट्यूशन होती है या नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं है। देखिए इधर, देखिए भाई लोग, बहुत बढ़िया यार, इधर ध्यान दो सर, पहला केस लो है वीरेंद्र, वीरेंद्र सिंह, एक मिनट यार, पहला केस लो है वीरेंद्र कुमार सत्यवादी, वीरेंद्र कुमार सत्यवादी versus the state of Punjab. अभी बताऊंगा भानु, अभी जल्दी मत करो, बताऊंगा मैं।
Virendra Kumar Satyawadi versus state of Punjab. पहला डिफरेंस सर लाजवाब केस लॉ है। सर ये बोलता है कि कोर्ट की हमने ड्यूटी बाउंड किया है, दो चीजों के लिए बताएंगे। सर दूसरा केस लॉ ने जिसने डिस्टिंग्विश क्रिएट किया है वो बोलता है बस जो जुडिशनल जो ट्रिब्यूनल है ना उनको स्पेशल लॉ में पावर दी गई है, उससे ज्यादा पावर नहीं दी गई। इधर ध्यान दो सर, दूसरा केस लॉ बहुत प्यारा, यही लर्न करके जाना है सर, कोई बच्चा भी ऐसा ना बचे जिसने वो केस लॉ लर्न ना किया हो। केस लॉ का नाम याद करना है sir, state of Gujarat versus Gujarat revenue versus Gujarat revenue tribunal bar association. समझ में आ रहा है जी? सब बच्चा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा सर अभी लर्न करने हैं पांच के पांच केस लॉज। मैं कह रहा हूं सर पांच नंबर लिख के जाना आज आप लोग के पक्के हैं। State of Gujarat versus Gujarat revenue tribunal bar association. जिस बच्चे को नोट नहीं करना बस समझना है, समझते रहो। मैं तो ये रिकमेंड करूंगा आफ्टर लेक्चर आराम से बैठ के नोट कर लेना यार, एक बार समझ लो लाइफ चेंज हो जाएगी सर, मजा आ जाएगा जीएचएल में। ऐसे डेली की डेली, डेली की डेली टारगेट अचीव करते जाएंगे। थर्ड केस सर, छोटा सा केस है सर ये तो, Rex versus Rex versus electricity commission. तो सर तीनों केस में सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया था Rex versus electricity commissioner. Is it okay भाई लोग? चलो चलो यारो अभी लर्न करना है यार तीनों के तीनों केस लॉज। पहला केस को क्या बोलता है? वीरेंद्र कुमार सत्यवादी। चलो जी टुकड़ों में बांटो सर, तीन केस लो हैं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया डिस्टिंग्विश यानी difference between tribunal and court बता दो जी। सर हमारे माइंड में उसी दिन अंकुश सर की एक क्लास आएगी, जो आपने रेगुलर पढ़ा है भूल जाओ, जो आपने खुद से पढ़ा है भूल जाओ, अंकुश सर की एक क्लास आएगी, आंखें बंद करके सब बच्चा याद करेगा। सर ने तीन केस लो बताए थे, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है what is the distinguish between court and tribunal, sir on the basis of अगर प्रोनाउंसमेंट बताना है तो सर तीन चीजें दिमाग में आएंगी जी। पहली चीज sir Virendra Kumar Satyawadi versus state of Punjab का केस दिमाग में आएगा जी। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में बहुत प्यारी बात कही थी, समझ में आ रहा है जी। दूसरा कम ऑन, इधर इधर ध्यान सारे बच्चों का, इधर कहां कहां ध्यान है भाई, सो रहे हो? एक बच्चा कह रहा है सर पूरी रात बात नहीं की थी, अभी मैं बात कर रहा हूं, नाराज है मेरे से, पहले मैं उसको मना लूं। कौन कौन बच्चा मनाने में लगा है पहले ये बताओ मुझे, छोड़ो क्या करोगे केस लो करके, कौन कौन बच्चा मनाने में लगा है? क्योंकि जोश तो मुझे आप लोगों के अंदर लग नहीं रहा है, मुझे नहीं लग रहा आप लोग दिसंबर अटेम्प्ट वाले बच्चे हो। दिसंबर अटेम्प्ट वाले बच्चों में तो इतनी फायर होनी चाहिए, यहां तक, यहां तक आग लग जाए यार आके, बिल्कुल ऐसे सीखने की भूख, मतलब कहां है आप लोगों के अंदर वो स्टेमिना, कहां है लेवल वो?
अगर एग्जाम में 8 मार्क्स का क्वेश्चन है तो तीनों लिख देना यार। चलो फटाफट से अपने अंदर जोश लेके आओ, नालायक बच्चे, पता नहीं कहां ध्यान है। देखो जी दूसरा केस क्या है, state of Gujarat versus state of Gujarat. देखो पहला था पंजाब, पंजाब के साथ किसकी लड़ाई हुई, वीरेंद्र कुमार सत्यवादी। फिर था गुजरात, गुजरात के साथ किसकी हुई sir, state of Gujarat versus Gujarat revenue tribunal bar association. ठीक है जी, हाई है सर, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। तीसरा और आखिरी sir, Rex versus electricity commissioners, Rex versus electricity commissioner. Sir तीन केस लो पहले याद हुए, अब सर देखो word by word. Step number 1 sir, question अगर पेपर में आए डिस्टिंग्विश का। स्टेप नंबर 2 सर हमारे दिमाग में आ जाएंगे तीन केस लॉज के नाम। स्टेप नंबर 3 अगर किसी पर्टिकुलर केस के ऊपर उठा के पूछा जाए तो पर्टिकुलर केस का नाम डालना, और अगर वैसे पूछा जाए जनरल तो सर एक केस को एक्सप्लेन कर देना, दो को रेफरेंस दे देना। समझ में आ गया जी? बहुत बढ़िया यार, अब मजा आ रहा है ना, अब भी तो है सर। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। जो बच्चा आज ही क्लास दिल से करेगा ना, हर उस बच्चे को भगवान की तरफ से पक्का मैं कह रहा हूं इंक्रीमेंट में 5 नंबर मिलेंगे पक्का। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ जाओ जी, इतना समझ में आया? क्या मैं एक प्यारी सी लाइन अपने पास से बोल दूं? सर एक सिक्के के दो पहलू हैं sir, every coin has two side. तो सर ऐसे कोर्ट भी ना और ट्रिब्यूनल भी एक ही बात है, बस एक सिक्के के दो पहलू हैं सर। काफी हद तक देखने में लगेगा दोनों सिमिलर हैं, बट हां कुछ डिसिमिलैरिटीज भी दोनों में हैं। सर एक को ज्यादा पावर है तो जनरल है, एक को स्पेसिफिक पावर है तो सर उसकी पावर भी लिमिटेड है। क्या मैं बोल सकता हूं है एक ही चीज देखने में, बट हां कुछ सिमिलैरिटीज हैं तो कुछ डिसिमिलैरिटीज भी हैं। सर इनको हमने बहुत अच्छे से समझा तीन केस लॉज की मदद से, बहुत ध्यान से गाइस, बहुत ध्यान से यार, आग लगा दे रही है बिल्कुल यार, बच्चे ने तो आग लगानी शुरू कर दी। चलिए दोस्तों बिल्कुल यार दिल से आशीर्वाद है। आओ जी इधर, इधर ध्यान दो सर। देखो जो मैंने अभी आपको लैंग्वेज बोली कितनी प्यारी लैंग्वेज थी और मैंने अपने नोट्स में लिख के दी है। The court and tribunal are the two sided of same coin as they have certain dissimilarities, क्योंकि सर दोनों के बीच में कुछ डिसिमिलैरिटीज भी हैं, कहने को एक ही बात है बट डिसिमिलैरिटीज भी हैं। इधर ध्यान से sir, arbitral tribunals sir parallel चलती है सर, पैरेलल कोर्ट सिस्टम के। ऑल्दो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स जो है ना रिजेंबल हैं, देखने में एक जैसी हैं, बट यस सर उनके पार्ट पे वो कोर्ट सिस्टम नहीं है, कोर्ट से थोड़ा सा डिस्टिंग्विश है, उनको डिस्प्यूट रिजोल्व करने का सिस्टम थोड़ा सा डिफरेंट है। चलिए दोस्तों, चलिए यारो, आज तक केस लॉज ना तो आपने कभी इस तरीके से पढ़ने की कोशिश की होगी मॉड्यूल से या कहीं भी बुक से, और ना ही शायद आप लोगों ने अभी तक सोचा होगा। अब देखना सर किस तरीके से केस लॉज को मैंने पॉइंटर फॉर्म में डिवाइड कर दिया केस लॉज को। बट एक डिस्क्लेमर, एक डिस्क्लेमर लेके चल रहा हूं यार, एग्जाम्स में सर एक पहले से एक डिस्क्लेमर है, बहुत बढ़िया यार। एक एग्जाम में डिस्क्लेमर है सर, ऐसे अटेम्प्ट मत करना केसेस को, आपको जस्ट ये समझाने के लिए बता रहा हूं जी कि ऐसे ऐसे पॉइंट याद हो जाएंगे माइंड में, इस केस लॉ के अंदर ये चार पॉइंट थे, बट यार एग्जाम में केस लॉज को ऐसे प्रेजेंटेशन मत करना, एग्जाम में ये प्रेजेंटेशन यूज कोई भी बच्चा नहीं करेगा, कभी बाद में बोल दे सर आपने ही तो ऐसे बना के दिया था। ये जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए है, ये किसी, किसी भी बच्चे को एग्जाम में यूज नहीं करना। अरे कैसी बात कर रहे हो भानु, जब मैं हूं तो केस लॉज छोड़ने नहीं है, केस लॉज आप लोगों को और अच्छे से पढ़ने हैं। अब देखना, गारंटी दे रहा हूं, पांच मिनट दे दो बस, पांच मिनट सर आपको ये तीनों केस लॉज हो जाएंगे। घड़ी में देख के पांच मिनट ले लो, तीनों केस लॉज टिप्स पे। देखो इधर ध्यान दो sir, distinguish on the basis of judicial pronouncement. Sir cases के बेस पे अगर हम डिस्टिंग्विश करें तो क्या है सर, पहला चीज क्या है सर, पहले केस ने क्या डिस्टिंग्विश किया, the difference between a court and the tribunal is the manner of deciding dispute. Sir manner of deciding dispute, यहां अपना जो नोट्स बना रहे थे ना, सुप्रीम कोर्ट ने क्या वर्डिक्ट दी सर, सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया किस बेसिस पे सर, किस बेसिस पे डिस्टिंग्विश किया, manner of, manner of deciding dispute. Sir वैसे तो दोनों सेम है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला हाँ वैसे तो दोनों सेम है, बट कोर्ट एक जुडिशरी बॉडी है, ट्रिब्यूनल एक एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है सर, वो क्वासी जुडिशियल ट्रिब्यूनल माना जाता है, बट हाँ सर दोनों के डिसीजन लेने के तरीका सर, दोनों का काम करने का फंक्शंस अलग-अलग है, डिस्प्यूट को रिजोल्व करने का तरीका अलग-अलग है, इसलिए सर इनमें डिफरेंस है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला, बहुत ध्यान से दोस्तों, बहुत ध्यान से यारो, supreme court in Virendra Kumar Satyavadi versus state of Punjab, नाम को केस का याद है sir, what distinguish a court, sir court, supreme court ने बोला एक्चुअली में वैसे तो सेम है, बट क्या चीज इन दोनों को डिस्टिंग्विश करती है, क्वासी जुडिशियल बॉडी को कोर्ट से क्या चीज डिस्टिंग्विश करती है, बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, क्या चीज डिस्टिंग्विश करती है दोस्तों, बोलता है it is a it is charged with duty. Sir it का मतलब क्या है, ट्रिब्यूनल। सर बोलता है क्वासी जुडिशियल बॉडी जो है ना, it is a charge, sir उसको ऑथोराइज किया गया है सर, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है sir, it is a charge मतलब it is a authorised with a duty. Sir क्या ड्यूटी ऑथोराइज की गई है उसको, क्या पावर दी गई है उसको सर, क्या करने के लिए बोला गया है, it is authorised with a duty. क्या दो बातों की, बहुत ध्यान से यार, टू डिसाइड करेगा और टू डिक्लेयर करेगा। कम ऑन गाइस, क्या चीज को डिसाइड करेगा, dispute in a judicial manner. Sir जो भी आपके सामने डिस्प्यूट आया है, देखना गाइस मैंने इसको किस तरीके से हाईलाइट किया है, क्या डिसाइड करेगा सर, जो भी डिस्प्यूट आपके सामने आया है उसको जुडिशियली, लोफुली, लो का जो कोर्ट का सिस्टम है उसको फॉलो करके आपको डिसाइड करना है। तो to decide the dispute in a judicial manner. अभी करेंगे इसको एक्सप्लेन यहां।
सर जो भी डिस्प्यूट आपके सामने आए उसको कैसे डिसाइड करोगे? जुडिशियली, लोफुली, सारे तमाम सबूतों को, गवाहों को मद्देनजर रखते हुए। ऐसे नहीं जो आपको अच्छा लगा उसके फेवर में दे दिया, नो, जुडिशियली डिसाइड करना है, आर्बिट्रेरी डिसाइड नहीं करना, जुडिशियली। एंड दूसरी बात डिक्लेयर, तो डिसाइड करने की पावर दी गई है आपको जुडिशियली, एंड डिक्लेयर करेगा। क्या चीज डिक्लेयर करेगा जी? कर दो जी, लाइक कर दो भाई। To declare the rights of parties in a definitive judgment. Sir जो पार्टीज के राइट है ना उनको साफ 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 शब्दों में जजमेंट दे दो, डेफिनेटिव क्लियर कट जजमेंट, कोई भी डाउट ना हो, कोई भी एम्बिग्यूटी ना हो, सर उनके राइट्स को डिक्लेयर कर दो जजमेंट पास करके, ऑर्डर पास करके। डिसाइड करेंगे जुडिशियली। दूसरी बात सर, जो भी राइट उनके अधिकार बताएँगे डिस्प्यूट के, सर दोनों पार्टीज के फिक्स कर देंगे, तुम्हारा ये तुम्हारी ऑब्लिगेशन। सर अब what is the meaning of judicially decide करना? To decide judicial manner involves, sir parties की बात को सुना जाएगा। मैंने बोला था ना जुडिशियल मैनर का मतलब है सर आर्बिट्रेरी ना हो, आर्बिट्रेरीली ना हो सर, मनमानी नहीं चलाएँगे, आप अपनी मनमर्जी नहीं चलाओगे सर। दोनों पक्षों की बात को सुना जाएगा। याद आपको एक वर्ड आप पढ़ते थे नेचुरल जस्टिस, सर दोनों की बातों को सुना जाएगा, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस। तो सर ऐसा नहीं आप एक पक्ष की बात सुन के डिसीजन लोगे, दोनों पक्षों की बातों को सुना जाएगा सर, दोनों पक्षों को अपने अपने सबूतों को रखने का मौका दिया जाएगा, and on the basis of the सबूत, on the basis of the evidence जो आपने रखे हैं, on the basis of the law आप अपना डिसीजन लोगे। तो सर जो सबूत रखे हैं, जो गवाह रखे हैं, दोनों पक्षों ने अपनी बातें रखी हैं, उन सारी चीजों को कंसीडर करने के बाद ही जो उन सारी चीजों को से इंपोर्ट यानी जो सेंस निकल के आ रही है और जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने दी है जुडिशियली डिसीजन लेने की, सर उन सारी चीजों को मिलाओ एंड फाइनल डिसीजन। तो पहला केस समझ में आया सर? पहला सर सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला सर, जो क्वासी जुडिशियल बॉडी है ना वो जुडिशियल मैनर में काम करेंगी, डेफिनेटिव जजमेंट देंगी सर, दोनों पक्षों की बातें सुनेंगी, उनके सबूत देखेंगी, तो ही फाइनल डिसीजन लेना है क्वासी जुडिशियल बॉडी। समझ में आ रही है बात? बहुत बढ़िया यार, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में पढ़ा है तो। सेकंड चीज देख लो सर, दूसरा केस लो, सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला सर, किस बेसिस पे डिस्टिंग्विश करेंगे सर? जो स्पेशल, जो ट्रिब्यूनल्स है ना वो स्पेशल लॉज के अंदर एम्पावर्ड हैं सर, सिर्फ वो स्पेशल डिसीजन दे सकती हैं आउटसाइड द कोर्ट जाके, सिर्फ स्पेशल लॉज के लिए और स्पेशल मैटर्स के लिए है सर, जनरल पावर उनको नहीं दी गई सर, जनरली नहीं है, सिर्फ स्पेसिफिकली उनकी पावर को लिमिटेड किया गया है सर, उनकी पावर को बार्ड किया गया है, रेस्ट्रिक्ट किया गया है ऑन दैट पर्टिकुलर एक्ट, जिस एक्ट में, जिस सेट ऑफ रूल्स के अंदर आपको ऑथोराइज किया गया है। समझ में आ गई ना बात?
देख लो। तो बोला गया state of Gujarat versus Gujarat revenue tribunals bar association में ए पर्टिकुलर एक्ट या सेट ऑफ रूल्स सर जो बताते हैं कि सर आपके फंक्शंस क्या है ट्रिब्यूनल के, आपके फंक्शंस कोर्ट की तरह, मतलब जहां आपके पावर फंक्शंस, जहां आपको इनकॉर्पोरेट, जहां आपको अपॉइंट किया गया है, ऑथोराइज किया गया है, वो एक्ट या वो rule which provide basic administration of justice. Sir आपको बताएगा आपको जस्टिस कैसे देना है, वेयर, अकब, अगर कोई भी सूट है, कोई भी डिस्प्यूट है दो पार्टीज के बीच में चल रहा है, तो आपको कैसे डिसीजन लेना है। तो स्टेच्यूटरी अथॉरिटी को सर क्या करना है, वो डिस्प्यूट को रिजोल्व करना है as a quasi judicial body बनके। और वो कैसे करेगी सर, बहुत ध्यान से देख लो। हाँ मैं ड्राइव का लिंक भी दे दूंगा आयुषी, मैं दे दूंगा। मैं एक ना बहुत अच्छा क्रिएट कर रहा हूं, मैंने अपनी वाइफ से बात की है कि एक ना एक्सेल शीट बना देते हैं, एक एक्सेल शीट सर, उस एक्सेल शीट में ना चैप्टर नंबर का, जैसे फॉर एग्जांपल चैप्टर आईपीसी सबसे पहला करवाया सर, उस आईपीसी का सर उस आईपीसी का जो नोट्स थे हमारे हैंड रिटन नोट्स वो भी डाल दूं सर, उस आईपीसी की माइंड मैपिंग डाल दूं सर, उस आईपीसी का संजीवनी बूटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल दूं सर, उस आईपीसी का टेस्ट डाल दूं जो टेस्ट होगा, एंड सर उस आईपीसी का जो भी मैंने उस टेस्ट का सॉल्यूशन दिया है वो डाल दूं। मतलब एक एक्सेल शीट बना के और उस एक्सेल शीट का लिंक आप लोगों को सेंड कर दूं ड्राइव पे डाल के, उससे ना बहुत जबरदस्त हो जाएगा, आपको एक जगह सारी चीजें दिख जाएंगी आके। मतलब थोड़ा सा टाइम लग रहा है उस चीज में, but yes I am sure कि आपको सारी चीजें एक जगह दिख जाएंगी एक्सेल शीट में। थोड़ा सा टाइम लग रहा है बट आप लोगों को मिल जाएंगी और उसी में ही अपडेट होता रहेगा सारा। इधर ध्यान दो सर, तो क्या क्या बातों का ध्यान रखना है ट्रिब्यूनल को। सर स्टेचुरी अथॉरिटी है जो ट्रिब्यूनल है, स्टेचुरी अथॉरिटी यानी ट्रिब्यूनल है, एम्पावर होनी चाहिए सर किसी एक्ट के अंदर। सर उनका डिसीजन जो उनका ऑर्डर आएगा वो पार्टीज के पार्टीज के राइट्स को अफेक्ट करेगा एडवर्सली। सर एक के पक्ष में और एक के विरोध में हो सकता है सर वो। And although there is no list, और भले ही सर कोई पार्टीज के बीच में लड़ाइयां नहीं है और ना ही कोई दो पार्टीज हैं, बल्कि आपको बीइंग मान लो सेबी, मान लो अगर आपको ऐसा लगता है कि सर कोई गलत कर रहा है, कोई दो पार्टीज नहीं है जिनके बीच में लड़ाइयां हो, मान लो सेबी आपको लगता है कोई कंपनीज कुछ गलत कर रही है, तो आप भी डायरेक्टली उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकते हो, उस सब्जेक्ट के अगेंस्ट एक्शन ले सकते हो। ऐसी बात नहीं है कि ऑलवेज दो कंटेस्टिंग पार्टीज होनी चाहिए, ऑलवेज कोई डिस्प्यूट होना चाहिए, नो। अगर सर ऐसा लगता है कि अथॉरिटी को ही ऐसा लगता है कि कोई पर्सन गलत कर रहा है, तो आप डायरेक्टली उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकते हो। क्या पढ़ाते हो आप, जबरदस्त sir, thank you so much, your voice is so sweet. Toshu Sharma thank you यार, thank you, God bless you यार। बहुत अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों के लाइक्स, आप लोगों का मोटिवेशन जब आप शेयर करते हो। अच्छा यार अगर पॉसिबल है तो प्लीज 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 आप अपने स्टेटस पे, अगर पॉसिबल है तो it's a request to you people, अगर आप लोग निस्वार्थ भाव से अगर उसको अपने स्टेटस पे लगा सकते हो, जितने मैक्सिमम बच्चों को आपका एक शेयर से कितने मैक्सिमम बच्चों का हो सकता है एग्जीक्यूटिव क्लियर हो जाए और मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, तो प्लीज यार, कोई पैसा तो है ही नहीं ना, तो प्लीज कर दिया करो यार।
चलिए भाई लोग, चलिए चलिए चलिए, तो statutory authority is required to act judicially, सबको पता है सर। तो सर ये बात ध्यान रखना, कुछ भी नहीं बोला इस केस ने बोला सर अगर दो पार्टीज हैं, दोनों के बीच में लड़ाइयाँ हैं, तो स्टेचुरी अथॉरिटी को डिस्प्यूट को रिजोल्व करना है क्वासी जुडिशियल फंक्शंस करके। सर मेन मेन चीज क्या होनी चाहिए, सबसे पहले बात किसी एक्ट में उस मैटर के लिए ऑथराइज किया हो सर, उसका ऑर्डर दोनों पार्टीज को एडवर्सली अफेक्ट कर सकता है। हाँ अगर पार्टीज के बीच में लिस यानी सूट नहीं भी है ना दो पार्टीज के बीच में, तो भी अथॉरिटी अगर ऐसा लगता है कोई चीज गलत हो रही है तो उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकता है। नहीं ये नोट मत करो, ये तो मैंने आपको नोट्स दिए ना, तो आप नोट्स का प्रिंट आउट ले लो। सर ये चैप्टर के मैंने इंटेंशनली थोड़े से इन डेप्थ नोट्स दिए हैं कि सर ये चैप्टर ना बहुत सारा बच्चा छोड़ के चला जाता है इन केसेस को देख के। And then the fourth one is sir आप जुडिशियली मैनर में डिसाइड करोगे functions. Is it okay? Crux crux crux, बच्चा बोल रहा है सर इसका एक बार क्रक्स बता दो। सर इसकी लैंग्वेज ना थोड़ी सी अटपटी है, मैं मानता हूं, बट इस केस लॉ में क्या बोला गया है, तीन चार बातें सुन लो बस, इधर देखो इधर ध्यान से, कुछ लिखना नहीं है, सुन लो। पहली बात sir, Gujarat, state of Gujarat versus state, uh, Gujarat revenue tribunals bar association में क्या बोला गया सुप्रीम कोर्ट ने, सर जो पर्टिकुलर एक्ट है, रूल्स हैं, जो किसी पर्टिकुलर ट्रिब्यूनल को बोलते हैं कि सर आपको कोर्ट जैसा काम करना है, कोर्ट का अकाउंट सिमिलर काम करना है, सर उस लॉ से रिलेटेड जो भी जस्टिस है वो आपको देने हैं। सर तो ध्यान रखो कि जब कोई भी दो पार्टीज के बीच में सूट होगा, मतलब लिस होगा दो पार्टीज के बीच में, दो कंटेस्टिंग पार्टीज के बीच में, तो you are the statutory authority, you are the tribunal जिसको क्वासी जुडिशियल फंक्शन परफॉर्म करना है। तो आपको कब परफॉर्म करना है, जब ये तीन चार कंडीशन फुलफिल हो जाए। पहली बात आपको ऑथराइज किया गया हो, एम्पावर किया गया हो किसी एक्ट के अंदर। दूसरी बात आपका ऑर्डर बहुत ध्यान से सोच समझ के देना, आपका ऑर्डर एडवर्सली इफेक्ट कर सकता है सर किसी मैटर को। तीसरी बात, अगर पार्टीज नहीं भी है ना सर, अगर कोई उनके बीच में डिस्प्यूट नहीं भी है, but being a statutory authority अगर आपको लगता है कोई कंपनी कोई ऑर्गेनाइजेशन गलत काम कर रही है तो आप भी उसके अगेंस्ट केस कर सकते हो, बट ऐसा कोर्ट नहीं कर सकती, ऐसा ट्रिब्यूनल कर सकती है। लास्ट चीज सर, स्टेचुरी अथॉरिटी हो आप, आपको जुडिशियल फंक्शन परफॉर्म करना है, आपके फंक्शंस की बहुत अहमियत है लॉ में। समझ में आ गया? बच्चा बोल रहा है सर हमारी बुक में तो ऐसे केस ही नहीं थे। अरे टीचर्स के अंदर डेयर ही नहीं होती है यार, ये केसेस पढ़ाने की हिम्मत ही नहीं होती है टीचर्स के अंदर। ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, जान लग जाती है जिस तरीके से मैंने आप लोगों को ये दिया है ना हाईलाइट करके, इस पॉइंट पे ध्यान दो, इसका मतलब ये होगा, ऐसे पॉइंट डिवाइड कर दिए, A B C D point बना दिए। ये मॉड्यूल में नहीं है, ये मेरी क्रिएटिविटी है, ये मेरी ड्राफ्टिंग है, ये मेरी मेहनत है जो आपको रिटेन करवाने के लिए, समझाने के लिए अंडरलाइन करके दे रहा हूं, हाईलाइट करके दे रहा हूं, ब्लैक करके दे रहा हूं। यार मैं नोट्स नहीं, अब मैं ऐसे सोच के बना रहा हूं, अगर मैं इनमें मैं आपको बैठ के पढ़ा रहा हूं, अगर आप सिर्फ नोट्स भी पढ़ रहे हो तो ऐसा, ऐसा फील करवा दूंगा कि सर मैं ही आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। समझ में आ रहा है जी?
हाँ जी मॉड्यूल में है, तो परेशान मत हो, कर लो। गौरव भाई आपको बाद में फिर अब बाद में जाके वीडियो थोड़ा सा पीछे करके देखना होगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी 2 से 3 बार सेम केस लॉ समझा चुका हूं और मैं नहीं समझाऊंगा यार, क्योंकि अब रिवीजन चल रही है, फिर आप बाद में देख लेना। अभी टाइमिंग नोट कर लो, ये वाला केस आप बाद में देख लेना। <laughs> गौरव कुमार गौतम बोलते हैं हमारी बुक में तो है, बहुत बढ़िया यार। केस लॉज कोई क्वेश्चन बन के भी आ सकता है, कोई केस स्टडी बन के भी आ सकती है, डायरेक्ट आपसे डिस्टिंग्विश बिटवीन भी पूछ सकते हैं, ऐसे आ सकता है। अभी जब इसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट दूंगा तो उसमें डाल दूंगा एक दो क्वेश्चन, आप टेंशन मत लो, ठीक है तन्नू। इधर ध्यान दो, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ओवरबर्डन केसेस थे सर कोर्ट सिस्टम के पास, तो उस चीज को ओवरकम करने के लिए सर ट्रिब्यूनल्स को पावर दी गई कि सर वो डिसीजन ले, और यही चीज बोली गई है sir, where statutory authority is empowered to take a decision which affect the rights of the persons and such authorities under relevant law required. किसी लॉ ने उसको बोला है सर इस इंक्वायरी को ना आई कर लेना, inquiry and hear the parties. Sir वो अथॉरिटी को अगर किसी लॉ में बोला गया तो वो पार्ट, अ, अथॉरिटी इंक्वायरी भी करेगी सर, उनकी पार्टीज दोनों पक्षों की बात को भी सुनेगी, तब अपने जुडिशियल फंक्शन। तो सेम ही है ऊपर वाले जैसा ही कि सर अगर किसी लॉ के अंदर पार्टीज को ऑथोराइज किया गया है स्टैच्यूटरी अथॉरिटी को, सर वो प्रॉपर इंक्वायरी कर सकती है, दोनों पक्षों की बात सुनेगी, तब उसके ऊपर सर अपना दिमाग, अपना जुडिशियल फंक्शन लगाएगी, अपना जुडिशियल एक्ट करेगी, ऐसे नहीं अपनी मनमानी करेगी, नो, उसको प्रॉपर टाइप फॉलो करना पड़ेगा। इज इट ओके? ठीक है जी गौरव जी। अंजना के, केसरी बोल रहे हैं सर कॉन्फिडेंस हाई हो जाता है सर आपसे पढ़, पढ़ के। बिल्कुल यार, मेरा ऑब्जेक्टिव ही है बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे आप लोगों की रिवीजन करवाना कि यार हर बच्चे के दिल में ना ये हो जाए कि यार हमने कुछ ना भी पढ़ा हो ना तो हर चीज कवर हो जाए। तो एक बार शांति से यार, एक बार शांति का दान दो प्लीज। नहीं नहीं, ये नहीं बोलेंगे इन दोनों केसेस में क्या क्या डिफरेंस है, आपसे क्वेश्चन बन के आ जाएगा distinguish between court and tribunal. अब आपको अपना जो भी केस अच्छे से आता है उसको एक्सप्लेन कर दो, या कोई क्वेश्चन बन के आ जाएगा कि on the basis of, on the basis of special power, special laws adjudication, whether what are the distinguish between court and tribunal. Sir बोलेंगे कोर्ट के पास तो स्पेशल जनरल पावर है, बट उसके पास स्पेशल पावर है, तो आप स्टेट ऑफ गुजरात वाला केस डालना। तो आप रुक जाओ थोड़ा सा यार, जब इसके के, के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा तो आ जाएगा समझ में।
यार तन्नू आप अभी क्वेश्चंस के चक्करों में क्यों पड़ रहे हो? पहले प्लीज यार प्रोविजन क्यों नहीं कर रहे हो? मैं दो तीन बार बोल चुका हूं, मैं जब इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा, जब इसका संजीवनी बूटी दूंगा जिसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मैं कुछ क्वेश्चंस डाल दूंगा। पहले एक बार प्रोविजन तो कर लो आप, मिल जाएंगे वो भी भाई। चिल, हल्के में इतनी टेंशन मत लो, कहां जाओगे अभी? एजी क्या आपकी इतनी टेंशन लेने की भाई? बहुत बढ़िया यार, डिपेंड करता है सोफिया, एक को करना है सबको करना है। दो मिनट शांति से बातें मत करो, शांति से सर जो ये केसेस पढ़ाए हैं, अगर किसी बच्चे के पास नोट्स नहीं है तो फटाफट से यहां से पढ़ लो, जो भी मैंने पढ़ा है केस लॉज यार, फटाफट लो, इसको साफ कर दिया है, लो जी यहां से पढ़ लो जी, लेकिन पढ़ना जरूर है, साथ साथ रिटेन करके जाना है जी, जल्दी जल्दी नहीं, क्योंकि ये केसेस में टाइम लग रहा है मेन बस। अब थोड़ा सा टाइम लगेगा अगले केसेस में, दो केस और हैं, Rajiv गा-, union of India versus Rajiv Gandhi, president, Madras bar association, और एक केस लो और है L Chandrakumari, Chandrakumar, Chandrakumar versus union of India, 1997 supreme court. पढ़, पढ़ लो फटाफट पढ़ लो, रुको मैं करता हूं आप लोगों के लिए, रोकता हूं, बट पढ़ जरूर लो यार, बहुत काम आएंगे केस लॉज, बहुत काम आएंगे। बच्चा छोड़ के जाता है एग्जाम में, और मैं पर्सनली नहीं चाहता हूं कि आप लोग छोड़ के जाओ कुछ भी। अनुराग, लोअर कोर्ट पे बर्डन होता है ज्यादा। मैंने आपको ना उस दिन बताया भी था कि जो हाई कोर्ट्स वगैरह ना, उनको ट्रायल कोर्ट नहीं मानते। Trial courts is like civil courts, उनके ऊपर बर्डन कम करने के लिए ये कोर्ट बनाई, ट्रिब्यूनल्स बनाई गई हैं। हाई कोर्ट का तो ऑटोमेटिकली अपील के तो मैटर जाएंगे। मेन टाइम ना केस लॉज में लगना है, आगे इतना टाइम नहीं लगना, आगे बस थोड़ा सा टाइम लगना कैविएट वाले पॉइंट में, थोड़ा सा टाइम वो भी, फिर इतना टाइम नहीं लगना, थोड़ा फास्ट करेंगे फिर हम। सुनो जी बैकग्राउंड फटाफट देखो, background of the establishment of NCLT and NCLAT. Sir एक बात आपको बता दूं, 14 साल, 14 इयर्स तक एक घमासान युद्ध चला, उसके बाद जाके हमें ये बाय प्रोडक्ट मिले हैं एनसीएलटी और एनसीएलएटी। बहुत जबरदस्त स्टोरी है सर इनके बैकग्राउंड की, ऑल्दो मैं इन डिटेल तो आपको नहीं बता पाऊंगा। बहुत बढ़िया पीजी, बट ध्यान से सुन लो मेरी बात एक। सर स्टार्टिंग हुई थी सर इस चीज की आग जो लगाई गई थी ना, एक कमेटी जिसने हमारा 1956 कंपनीज एक्ट में बहुत योगदान दिया था, जस्टिस इरादी। कम ऑन इधर ध्यान दो सारा बच्चा, जस्टिस इरादी कमेटी सर उसको बनाया गया था। जस्टिस इरादी कमेटी को सर 1999 में बनाया गया था। सर कैसे मैटर्स के लिए? Sir insolvency and winding up matters को देखने के लिए। कम ऑन गाइस एक बार बैकग्राउंड देख लो सर एनसीएलटी का क्या था। सर जस्टिस इरादी कमेटी को बनाया गया था 1999 में इंसॉल्वेंसी एंड वाइंडिंग अप के मैटर्स को देखने के लिए। सर जस्टिस इरादी कमेटी ने रिकमेंड किया कि सर हमें एक अलग से ट्रिब्यूनल बनानी चाहिए। सर पहले सीएलबी चलती थी, उसकी जगह सर हम उसको और ज्यादा पावर्स और ज्यादा फंक्शंस जो ओल्ड एक्ट में हाई कोर्ट के पास थी, सर हाई कोर्ट के पास जाने में टाइम लग जाता है, तो हाई कोर्ट और सीएलबी को खत्म करके वो सारी power sir NCLT and NCLAT बनानी चाहिए। सर जस्टिस इरादी कमेटी ने ये रिकमेंडेशन दी अपनी रिपोर्ट के अंदर। सर जस्टिस इरादी कमेटी ने जब ये insolvency and winding up matters को देखा तो इसने किस किस लॉज को सर एग्जामिन किया था? सर इसने सिर्फ कंपनीज एक्ट को एग्जामिन नहीं किया, कंपनीज एक्ट 1956 को नहीं देखा, साथ में और रेलेवेंट लॉज को भी सर इसने देखा, like SICA, Sikh industrial companies special provision act 1985, like DRT, recovery of debt due to bank and financial institution act 1993। Sir इसने जितने भी इंसॉल्वेंसीज एंड वाइंडिंग अप से रिलेटेड लॉज थे उन सबको एग्जामिन किया and finally sir insolvency and winding up matters के सॉल्यूशन के लिए इसने एक रामबाण दिया। बोलता है जी हम रिकमेंड करते हैं आप सीएलबी और हाई कोर्ट के पास जो पावर है ना उसको खत्म करके वो पावर एक नई अथॉरिटी बनाई जाए, एक नई स्टेचुरी ट्रिब्यूनल्स बनाई जाए, स्टेचुरी अथॉरिटी बनाई जाए जिसका नाम दिया एनसीएलटी, और उसके ऊपर मैटर्स कहां जाए, एनसीएलटी के पास। सर बहुत जल्दी रिकवरी होगी, एक्सपर्टाइज मिलेगी। सर एनसीएलटी के जो जजेस होंगे ना, जो इसके अंदर जो मेंबर्स होंगे सर उनको एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज होगी कंपनी लोग से इंसॉल्वेंसी वाइंडिंग अप से रिलेटेड मैटर्स की। समझ में आ गया हर बच्चे को? बिल्कुल जेआईजीएल से हेल्प मिलती है। इतना समझ में आ गया हर बच्चे को? सर फिर एक क्वेश्चन अराइज हुआ, ये बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया, सुनो अभी तो ध्यान से। सर ये तो आग लगाई गई थी, मतलब इनिशियली ये छोटा सा एक स्टेप था जो जस्टिस इरादी कमेटी ने एक इस एक बोलते ना क्वाइन किया। सर एनसीएलटी वर्ड को 1999 में जस्टिस इरादी कमेटी ने जन्म दिया, क्वाइन किया। सर ऐसा कोई अथॉरिटी होनी चाहिए, ऐसी कोई ट्रिब्यूनल होनी चाहिए। समझ में आ गया पहला बात। सर इसने एक तरह से इस वर्ड को, इस अथॉरिटी को जन्म दिया। फिर एक क्वेश्चन उठा, सर दो केस लॉज लगेंगे यहां, सर टू केस लॉज लगेंगे यहां इस क्वेश्चन पे कि सर मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, एग्जाम में आने के हाई चांसेस। सर क्या एनसीएलटी बनना, एनसीएलटी बनना कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है?
क्या सर कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है जी ये? कम ऑन दोस्तों, क्या सर कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है ये एनसीएलटी? सर हाई कोर्ट से पावर खींच के सीएलबी से, चलो सीएलबी की तो इतनी बड़ी बात नहीं है, हाई कोर्ट से पावर खींच के सर आपने एनसीएलटी को दे दी, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है सर? आप कोर्ट की पावर को कम कर रहे हो, एक्सपेल कर रहे हो, एक्साइल कर रहे हो। सर ये दो केस लॉज के अंदर डिसाइड किया गया, एल चंद्र कुमार, एल याद रख लो, Chandra Kumar versus Union of India. Sir एक दूसरा केस लो आया था राजीव गांधी वाला, वो भी अभी मैं बताता हूं आपको। फिर दूसरा केस लो ने सपोर्ट किया Union of India versus R Gandhi, मतलब Rajiv Gandhi, president bar association, president Maharashtra bar association, Madras, Madras bar association. समझ में आ रहा है बच्चों को? सर 2010 का केस था ये जो फाइनली डिसाइड किया, फाइनली जजमेंट 2010 में जाके आई। क्या मुझे बता दो सर ये समझ में आया कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड का? सर फाइनली इस हरी झंडी जो, जो ग्रीन, ग्रीन सिग्नल दिए ना, फाइनली अप्रूव इस केस लो में किया गया 2014 में, नहीं 15 में, फोर्टींथ में 2015 में फाइनली ग्रीन सिग्नल सर इस केस लो ने दिए, यस सर कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है और आप बना सकते हो। सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दी और सेंट्रल गवर्नमेंट ने तुरंत उसको फर्स्ट जून 2016 को बना दिया, एक साल के अंदर अंदर बना दिया। इतना समझ में आया? तो एक स्टेप बाय स्टेप अगर मैं बात करूं सर, आपको पहला स्टेप समझ में आया जस्टिस इरादी कमेटी ने क्या किया था? ये सर जस्टिस इरादी कमेटी वाला पंगा समझ में आया? सर सेकंड फिर क्वेश्चन उठा, क्या सर एनसीएलटी एनसीएलएटी कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है? फिर सर इसके ऊपर एक केस लो आया कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड पे, एल बार बार बोलो, L Chandra Kumar versus Union of India, sir उन्नीस सौ सत्तानवे सुप्रीम कोर्ट। क्या कोई भी, अच्छा एक बात और सुन लो, ऐसा नहीं है कि 2000 से पहले अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे बात चली थी कि सर कोर्ट के ओवरलोड को केस किया, कम किया जाए, नहीं होगा पीहू। तो 2000 अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे ऐसा नहीं है, उससे पहले ट्रिब्यूनल्स नहीं थी, यस उससे पहले ट्रिब्यूनल्स थी, थी, लेकिन एनसीएलटी के ऊपर ज्यादा मुद्दा उठा था सर, एनसीएलटी के पावर्स के ऊपर थोड़ा ज्यादा सा लड़ाइयां चली थी। तो L Chandra Kumar versus Union of India case ने भी इसके बारे में बोला सर। फिर इन्हीं दिनों जब ये केस चल रहा था तो एक भूचाल आया सर, भूकंप आया सर, जस्टिस इरादी कमेटी की रिकमेंडेशंस के ऊपर कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट, सेकंड अमेंडमेंट एक्ट बोल सकते हैं, companies second amendment act picture में आया, company second amendment act picture में आया सर 2002 में। सर इस एक्ट ने बोला हमें एनसीएलटी एंड एनसीएलएटी को बनाना है, मतलब कंपनीज एक्ट में अमेंडमेंट आ गई और बोला गया यस सर हमें एनसीएलटी और एनसीएलएटी को बनाना है। ओ भाई एक दौर चल पड़ा, एक दौर चल पड़ा सर लड़ाइयों का। सर कंट्रोवर्शियल फ्रेज ने जन्म ले लिया सर बीजेपी के अगेंस्ट, उस टाइम बीजेपी गवर्नमेंट थी, कंट्रोवर्शियल फेज स्टार्ट हो गया सर। सर मोशन, मतलब मैं बोल सकता हूं सर इसका तो एक, एक दौर स्टार्ट हो गया। कोई बोल रहा है हां बनानी चाहिए, कोई बोल रहा है नहीं बनानी चाहिए, कोई बोल रहा है बनानी चाहिए, कोई बोल रहा है नहीं बनानी चाहिए। तो सर लड़ाइयां शुरू हो गई, लड़ाइयां शुरू हो गई। फाइनली सर एक लास्ट जजमेंट आई आर गांधी केस में, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं सर, राजीव गांधी केस के अंदर फाइनली पंद्रह, फोर्टीन्थ मई 2015 में फाइनली इस कंट्रोवर्सी को एक नेवर एंडिंग जो लग रही थी देखने में सर, देखने में ऐसा लग रहा था नेवर एंडिंग कंट्रोवर्सी है, कभी खत्म ही नहीं होगी सर। इस चीज को राजीव गांधी जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला yes allowed sir, yes constitutionally valid है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। समझ में आ गई ना कहानी कैसे चली? तो सबसे पहले जस्टिस राजी ने रिकमेंडेशन दी, फिर क्वेश्चन उठा कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं है L Chandra Kumar versus Union of India में। सर इन दिनों जब ये बात चली रही थी, केस चली रहे थे sir, company second amendment act आ गया सर, उसने एनसीएलटी और एनसीएलएटी को जन्म दिया सर। कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई, कंट्रोवर्शियल स्टेज का मोशन हुआ सर। देखने में ऐसा लग रहा था ये प्रोसेस कभी खत्म ही नहीं होगा, नेवर एंडिंग फाइट है सर ये, ये कंट्रोवर्सी चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। और भाई क्या कर रहा हूं मैं, <laughs> चलिए चलो दोस्तों, चलिए यारो। तो sir L Chandra Kumar versus Union of India case law के अंदर क्या बोला गया, एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन, बहुत प्यारा सा question, a question was raised. क्या क्वेश्चन रेज किया गया? Whether the setting up of the tribunal and जो हाई कोर्ट की पावर है उसको एक्सक्लूड करना क्या कॉन्स्टिट्यूशनल है? सर पहली बात तो आप एक नई ट्रिब्यूनल बनाना चाह रहे हो एंड सर सिर्फ बना बना नहीं रहे हो, जो हाई कोर्ट की पावर है एक्सक्लूड कर रहे हो, exclude the power of high court. Sir high court की पावर को छीन के एनसीएलटी को देना और एनसीएलटी को बनाना क्या कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है? एल चंद्र कुमार केस ने बोला यस। सेवन जजेस बेंच बैठे सर, सेवन जजेस बेंच, सुप्रीम कोर्ट के सेवन जजेस बेंच ने उस केस को हैंडल किया। बोलते हैं यस सर, हाई कोर्ट की जो रिट वाली पावर है ना आर्टिकल 226 वो खत्म नहीं होगी और सारी ठीक है आप एनसीएलटी को दे दो, बट हाई कोर्ट की रिट वाली पावर आज भी यूं की यूं कंटिन्यू रहेगी, can not be eliminated sir. ये सेवन जजेस बेंच ने अपनी बात को रखा।
Is it okay? समझ में आया जी आप लोगों को कि हाँ जी, सेवन जजेस बेंच ने मिलके क्या बोला, सर हाई कोर्ट की सारी पावर एक्सपेल कर दो आप, कोई दिक्कत नहीं है, बट सर रिट वाली पावर जो आर्टिकल 226 में है वो रखनी पड़ेगी। सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर थी आर्टिकल तीन सौ, आर्टिकल 32 के अंदर वो रखनी पड़ेगी। सर फिर फाइनली बोला सुप्रीम कोर्ट ने, the jurisdiction of the high court can not be exiled, on the other hand the tribunal may function as supplemental. बोल रहे सर इसका मतलब ये मत मानो आपकी नई अथॉरिटी बन गई है तो हाई कोर्ट की पावर खत्म हो गई है। नो, हाई कोर्ट की पावर हमने खत्म नहीं की है, खत्म नहीं की है। Bench means group, group of जजेस मिलके हर अपनी अपनी फील्ड का expertise. On the other hand sir हर चीज को ना बोलने के दो तरीके हैं। सर ये बात बोल दें कि अब तक घर में डिसीजन ना फादर ले रहे थे, बट अब आप भी बड़े हो गए तो कुछ डिसीजंस आप भी ले सकते हो। सर अब तक जब तक आपने ट्वेल्थ नहीं की थी तो आपको हर एक चीज के लिए अपने फादर से परमिशन लेनी पड़ती थी, बट सर अब कुछ मैटर्स को लेके, जैसे आपको क्या कपड़े लेके आने हैं वो अब आपको अपने फादर से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। सर आपको पैसे मिल जाएंगे आप ले आओ। सर आपको कहां घूमने जाना है परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको काम चल जाएगा। बट हाँ किससे शादी करनी है, बट हाँ सर कोई पैसे की ज्यादा कोई प्रॉपर्टी परचेज करनी है तो बड़े-बड़े मैटर्स के लिए तो आज भी फादर को पूछोगे ना। हाँ मैं बोल सकता हूं कुछ मैटर्स के लिए पावर्स को डाइल्यूट नहीं बोल सकते, सप्लीमेंट्री पावर्स दे दी गई है आपको एनसीएलटी, बट इसका मतलब ये नहीं कि आपको पावर देने का मतलब है औरों से पावर छीनना, नो। तो ये चीज सुप्रीम कोर्ट ने समझाया, सर हाई कोर्ट की पावर को एग्जाइल्ड मतलब खत्म नहीं किया गया है। हाँ ऑन the other hand इसको ऐसे समझो आप कि आपकी पावर को थोड़ा सा सप्लीमेंटल कर दिया गया, थोड़ा सा बढ़ा दिया गया उन मैटर्स में। कौन से मैटर्स में? उन स्पेशल मैटर्स में जिनमें आपको अपॉइंट किया गया है। समझ में आ गया? हाँ बोल सकते हैं अनुराग की एडवोकेट्स को प्रॉब्लम थी क्योंकि पहले सारे मैटर्स जो हाई कोर्ट में जाते थे ना, मैं बोलना नहीं चाह रहा था ये बात, वो हम लोग being a practising advocate sir उस चीज को हमारे पास डायरेक्ट काम आता था। सीएस बेचारा इतना कंपनी लॉ पढ़ता था, पढ़ता था, पढ़ता था, वो कोर्ट में अपीयर नहीं कर सकता था। तो सर सीएस की पावर पढ़ने के बाद भी सर उसके पास पावर नहीं थी। तो एनसीएलटी सर पावर लाने के लिए, नई पावर लाने के लिए, तभी तो बोल रहे राजीव गांधी बार एसोसिएशन का केस हुआ था, बार एसोसिएशन। तो ये अड़ गया था सर बाद में फाइनल जाके कि नहीं सर एडवोकेट्स के ऐसे पावर वे थोड़ा ना वकील बन जाएंगे, तो एक नई अथॉरिटी बनाई गई फाइनली। <laughs> बच्चा बोल रहा है सर एग्जाम फॉर्म के लिए भी पूछना होता है, बहुत बढ़िया यार।
कमेटीज नहीं बोल सकते यार, बच्चा बोल रहा है सेवन जज bench is set for committee, ना कमेटी थोड़ी ना है। उस पर्टिकुलर मैटर में जब आपका डिसीजन सुनाया जाएगा तो पाँच छह जजेस बैठे होंगे ऐसे लाइन में, कतार में। ठीक है जी। चलो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है यार, भूल के भी मत छोड़ देना। The tribunal may continue to act like court of first instance. Sir tribunal, हाँ पहले जो भी मैटर कंपनीज एक्ट से रिलेटेड होगा वो सारा का सारा कहां जाएगा, एनसीएलटी। आप ऐसा नहीं कि पहले आप उठा के उसको कोर्ट में भी लेके जा सकते हो, आंसर इज नो। पहले एनसीएलटी में जाओ, उससे सेटिस्फाई नहीं होगे तो एनसीएलटी में जाओ, उससे सेटिस्फाई नहीं होगे जब कोर्ट में जाओ, आप डायरेक्ट कोर्ट में नहीं आ सकते। कोर्ट ऑफ फर्स्ट इंस्टेंस आपकी ट्रिब्यूनल ही रहेगी उन पर्टिकुलर लॉज में, उन एरियाज में जहां सर उसको स्पेसिफिकली ऑथोराइज किया गया है। समझ में आ रहा है पक्का? तो बोल रहे हैं सर राजीव गांधी जजमेंट ने भी एक क्लैरिफिकेशन दी थी, इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने पहले क्लैरिफिकेशन दी, बोला पार्लियामेंट के पास पावर है, जो राजीव गांधी केस में जो कोर्ट ने सुनाया अपने जजमेंट, बोला सर पार्लियामेंट के पास पावर है कोई भी लॉ बनाने की, और उस लॉ में सर उस लॉ को बनाना, किसी अथॉरिटी को बनाना, सर उस लॉ को कैसे रेगुलेट करना है वो बनाना, लॉ में किसी कंपनी को वाइंडिंग अप कैसे करना है। तो सर बोला गया पार्लियामेंट के पास पावर है किसी कंपनी को कैसे बनाना है उसके रिलेटेड लॉ बनाना, सर कंपनी को रेगुलेट, कंपनी को एडमिनिस्टर, कंपनी को गवर्न कैसे करना है उससे रिलेटेड लॉ बनाना, और कंपनी को बंद कैसे करना है उससे रिलेटेड लॉ बनाना, पार्लियामेंट के पास पूरी पूरी पावर है। फिर बोलते हैं सर लेकिन सर जो रेगुलेटरी पावर है ना, रेगुलेशंस करने की पावर, वो इंक्लूड करती है सर एडजुडिकेटिंग मशीनरी बनाना। तो रेगुलेट करने का मतलब तो ओवरऑल लॉ को चलाना। सर बोल रहे हैं कि एडजुडिकेटिंग मशीनरी बनाना यानी एनसीएलटी एंड एनसीएलटी बनाना भी सर ये तो पावर पार्लियामेंट के पास है कि वो कोई भी ऐसा लॉ बनाए जिसके अंदर वो खुद की मशीनरी बनाए, खुद की फोरम बनाए कि सर वो दोनों, हाँ ये दोनों ट्रिब्यूनल्स होती हैं सोफिया, दोनों ट्रिब्यूनल्स हैं, एक नॉर्मल ट्रिब्यूनल है, एक एपिलेट ट्रिब्यूनल है, एपिलेट। तो सर क्या बोला गया, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, कोई भी नई ट्रिब्यूनल बनाना और उसको पावर देना, जो हाई कोर्ट के पास पावर है वो उसको देना अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। राजीव गांधी केस में फाइनली डिसाइड किया गया। सर इस केस लॉ ने थोड़ा सा और अपने आप को फर्दर एक्सप्लेन किया एल चंद्र कुमार केस में। बोलता है ट्रिब्यूनल जो है ना वो बहुत वाइटल पार्ट परफॉर्म करता है जुडिशरी सिस्टम का। सर उनको स्पेशलाइज्ड मैटर्स में एडजुडिकेशन दी गई है। सर वो कोई भी मैटर ऐसे डिसाइड नहीं करेंगे जो क्रिमिनल नेचर का होगा। सर ऐसे मैटर जो सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ, दो तीन बातें सुन लो। पहली बात तो सर ट्रिब्यूनल्स कभी भी क्रिमिनल नेचर का मैटर नहीं लेंगे। दूसरी बात, ऐसे मैटर जहां सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ जुड़ा हो, जहां बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ जुड़ा हो, ऐसे मैटर सर ट्रिब्यूनल नहीं लेगी। तो ऐसे मैटर्स के लिए हायर जुडिशरी यानी हाई कोर्ट्स ही आज भी मौजूद है।
ठीक है ना। तो सर ये घमासान बढ़ता गया जब सेकंड अमेंडमेंट एक्ट आया, मैं बता चुका हूं आपको, तो ऐसा लग रहा था कि सर ये कंट्रोवर्सी कभी खत्म ही नहीं होगी, but finally Union of India case के अंदर ये चीज डिसाइड की गई और सुप्रीम कोर्ट ने सपोर्ट किया, अपहेल्ड मतलब सपोर्ट किया। सर फोर्टीन्थ मई 2015 वाले दिन डिसीजन दी कि यस सर आप अपना लॉ बना सकते हो, आप अपनी ऐसी अथॉरिटी बना सकते हो। सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस चीज को मानते हुए सर अपना ट्रिब्यूनल और अपीलेट ट्रिब्यूनल को नोटिफाई किया। आफ्टर 14 इयर्स सर 14 साल लगातार एक कंट्रोवर्शियल फेज चला एंड फाइनली इस जजमेंट ने उसको कंट्रोवर्सी को खत्म किया। एंड सर उस टाइम हम लोग स्टूडेंट थे एंड मैं बोल दूं सर जबरदस्त खुशी, नगाड़े बजने लगे थे CS इंस्टीट्यूट के अंदर, वाह भाई वाह आज हमने जंग जीत ली। एंड फर्स्ट जून 2016 वाले दिन फाइनली एनसीएलटी का जन्म हो गया। बना तो पहले जी एनफोर्स में आ गई। चलिए दोस्तों, किन दोनों की पावर में सुनो भानु, एनसीएलटी का मतलब कोई भी पर्सन अगर किसी चीज से एग्रीव्ड है, जैसे पहली बार सूट करता है, मैं बोल रहा हूं जैसे पहली बार सूट करता है सिविल कोर्ट में, ऐसे ही सर यहां सूट तो नहीं बोलते सर, कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी पेटिशन लगानी है, एप्लीकेशन लगाना, कोई भी पेटिशन लगाना, वो जाती है जी एनसीएलटी में। अब एनसीएलटी ने ऑर्डर दिया, मान लो दो पार्टी में से जो भी पार्टी इसके ऑर्डर से एग्रीव्ड है सर, वो एनसीएलटी के ऑर्डर के अगेंस्ट अपील लेके, अपील लेके उसके ऑर्डर से नाराज होके हायर अथॉरिटी में जाना चाहती है, तो वो जाती है national company law appellate tribunal. Sir ये तो था नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, ये क्या है? National company law appellate tribunal. Appellate tribunal हो गया भानु क्लियर। सर जो इसके ऑर्डर से नाराज होगी वो अपील लेके जाएगी अपीलेट ट्रिब्यूनल में। टाइम पीरियड दिया है, अभी बता दूंगा, टेंशन मत लो। इन दोनों में डिफरेंस आ गया समझ में? ऑल्दो अगर आपने कंपनी लॉ पढ़ा है तो बच्चों ये डिफरेंस इस टाइम पे माइंड में राइज होना बहुत गलत बात है। ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, कहीं ना कहीं तैयारी के अंदर, और जो भी बच्चा पूछ रहा है, मेरा किसी पर्टिकुलर बच्चे को टारगेट नहीं है, जिस बच्चे के दिमाग में इन दो वर्ड्स के बीच में क्लैरिटी नहीं है, it means यार आपने अभी तक कोई कंपनी लॉ के अंदर ध्यान से कुछ भी नहीं पढ़ा है यार। ठीक है, नाम से भी पता लग रहा है national company law tribunal, national company law appellate tribunal. और जो एनसीएलटी से भी परेशान होगा, एनसीएलटी से भी परेशान होगा सर, उसके अगेंस्ट अपील जाती है सुप्रीम कोर्ट में। सेक्शन 421 के अंदर अपील जाएगी एनसीएलटी में, 423 के अंदर अपील जाएगी सर सुप्रीम कोर्ट में। सर हाई कोर्ट में नहीं जा सकते, हाई कोर्ट को सेम माना गया है एनसीएलटी के बराबर, तो उसके पास अपील लेके नहीं जा सकते। सर ऑल क्लियर, बिल्कुल सही पकड़े हो अनुराग, बिल्कुल सही बोल रहे हो, इसी वजह से कंपनी लॉ एक बार में नोटिफाई नहीं हो पाया था।
सुनो एक बार वो तीन केस लो के नाम बोलो और दो केस लो के नाम बोलने सारे बच्चों को। तीन केस लो के नाम क्या थे? फटाफट से, फटाफट से, फटाफट से कमेंट बॉक्स में भर दो। चलिए मेरे साथ बोलो फटाफट से यारो। डिस्टिंग्विश क्रिएट करना था on the basis of, sir distinguish create करना था on the basis of manner of decision. Sir tribunal के डिसीजन का मैनर और कोर्ट के डिसीजन का मैनर अलग है, वैसे तो दोनों सेम है बट मैनर ऑफ डिसीजन अलग अलग है। किस केस लो ने बोला? Virendra Kumar Satyawadi versus state of Punjab. ठीक है जी। दूसरा sir on the basis of, sir जो कोर्ट ट्रिब्यूनल है ना उसको बस स्पेशल लॉज के अंदर जिन एरिया में उसको ऑथोराइज किया गया है बस वो स्पेशल एडजुडिकेशन दे सकता है, लेकिन जो सिविल कोर्ट है उसके पास एक जनरल पावर है। सर वो किस केस लो ने आपको समझाया? State of Gujarat versus Gujarat bar, uh, Gujarat क्या था, Gujarat revenue tribunal bar association. तीसरा क्या बताया था सर मैंने आपको, जो ओवरबर्डन ऑफ केसेस हैं सर उन चीजों को ट्रंक लोड ऑफ केसेस को कम करने के लिए ट्रिब्यूनल पिक्चर में आई, और रेक्स वर्सेस इलेक्ट्रिसिटी कमिश्नर 1924। समझ में आया? फिर मैंने आपको बोला सर जो हमारी एनसीएलटी और एनसीएलएटी का बैकग्राउंड क्या था, जस्टिस इरादी कमेटी, सर उन्होंने insolvency and winding up laws के बारे में पढ़ा। सर उन्होंने फिर उसके बाद अपनी रिकमेंडेशंस दी कि रिकमेंडेशन दी कि एनसीएलटी आना चाहिए, ठीक है ना, और एनसीएलटी आना चाहिए। फिर उसके बाद हुआ क्या जी, उसके बाद sir L Chandra Kumar versus union of India case आया सर, उसके बाद सेकंड अमेंडमेंट एक्ट आया, फिर finally Rajiv union of India versus Rajiv Gandhi president Madras bar association ने उसके ऊपर हरी झंडी दे दी, थप्पा लगा दिया। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। तो केसेस को इस तरीके से पढ़ोगे ना बार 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 बार, किसी चैप्टर के अंदर इतने केसेस नहीं है, एक दो चैप्टर को छोड़ दो, हर चैप्टर का केस याद हो जाएगा। चलिए दोस्तों, चलो अब विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम लोग आगे बढ़ते हैं जी। हेडिंग नंबर फाइव, चलो बिना बुक के पढ़े। सर अभी हम लोग के ना सेक्शन स्टार्ट होने वाले हैं, अब तक कोई भी सेक्शन हम लोगों को नहीं पढ़ा था। Sir section 408, come on guys, sir section 408, फिर हम लोगों को पढ़ना है सर सेक्शन 410, 408, 410। हाँ जी सर 408 बोलता है कॉन्स्टिट्यूशन। सर वैसे आप लोगों ने ना एक कंपनी लॉ में पढ़ा होगा, बट आई एश्योर यू इसके अंदर बहुत कुछ अमेंडमेंट आई है। I will provide you in this class. Module में अभी तक अमेंडमेंट नहीं आई है, सप्लीमेंट ने अभी तक अमेंडमेंट नहीं किया है, बट नलायको 2021 जनवरी के अमेंडमेंट है, twenty first January two twenty second January two thousand twenty one में अमेंडमेंट आ चुकी थी, जो अमेंडमेंट हमें पढ़नी चाहिए थी और जो आईसीएसआई ने नहीं डाला। बट मैं चाहता हूं यार आप लोगों को 100% कंटेंट देके जाए, ठीक है जी। तो constitution of NCLT and powers and functions of NCLT, powers and functions of एनसीएलटी। सर अभी फोकस कर रहे हैं एनसीएलटी, कंफ्यूज मत हो जाना एग्जाम में कभी एनसीएलटी लिखा हो। कम ऑन, तो समझ में आ रहा है? अभी मैं बताऊंगा। एंड सर सेक्शन 410 बोलता है constitution and powers and functions of, बहुत ध्यान से, एनसीएलएटी। आ रही है जी समझ में बात? एक बार फटाफट से कमेंट कर दो। सर अगर एग्जाम में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ एनसीएलटी आया तो सेक्शन 408 हमें ध्यान में लेके आना है, और अगर एनसीएलएटी आया तो सेक्शन 410 ध्यान से। कम ऑन दोस्तों, कम ऑन, मैसेज कमेंट करो फटाफट से। सर बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से। सर अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूं एनसीएलटी की, बोलता सर एक पर्सन तो उसका होगा जी प्रेसिडेंट, कम से कम एक, मतलब एक पर्सन तो जी होगा प्रेसिडेंट सर, और अदर मेंबर्स होंगे, एंड अदर मेंबर्स भी होंगे सर, वो कौन होंगे जी? Judicial and sir, judicial and technical. समझ में आ रहा है सबको? तो जो अदर मेंबर्स होंगे जी वो कौन होंगे? जुडिशियल होंगे जी, और कौन होंगे जी? टेक्निकल। तो एक तो जी अपना प्रेसिडेंट होगा, और अदर मेंबर्स कौन होंगे सर? वो जुडिशियल और टेक्निकल। सर कितने होंगे कोई फर्क नहीं पड़ता है सर, सेंट्रल गवर्नमेंट जितने भी चाहें डीम फिट, सर जितने भी उसको सही लगे सर नोटिफिकेशन निकाल देगा ऑफिशियल गैजेट में, सर उतना आपका अपॉइंट कर देगा। सर एनसीएलटी को बनाता कौन है? बोलता sir central government shall notify NCLT. Sir central government notification pass करके एनसीएलटी का जन्म करता है, कॉन्स्टिट्यूशन करता है, जहां जहां एनसीएलटी। समझ में आ गया? Sorry, powers and function sir वो अपनी एक्सरसाइज करेगी, लेकिन कैसे एक्सरसाइज करती है? Through bench. Sir NCLT अपने पावर्स एंड फंक्शंस को कैसे एक्सरसाइज करती है? बोलते थ्रू बेंच। सर बेंच के थ्रू करेगी। सर बेंच के लिए सेक्शन बताया गया है 419। सर एनसीएलटी का बेंच कैसे होगा, कितने मेंबर्स का होगा, कितने बेंच होंगे, कहां बताया गया है? 419। सर ऐसे ही अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशन की बात करूं एनसीएलएटी की, एक ही बात होती है कॉन्स्टिट्यूशन या कंपोजिशन। <laughs> बच्चा बोल रहा है सर कॉन्स्टिट्यूशन या कंपोजिशन एक ही बात होती है, इसको बोलना। बनाना कौन बनाएगा? Central government. कंपोज सर इसके अंदर कितने नंबर ऑफ क्या मेंबर्स वगैरह होंगे? कंपोजिशन, एक ही बात होती है। अब सर एनसीएलएटी में ना प्रेसिडेंट नहीं होता, ध्यान से कंफ्यूज मत हो जाना एग्जाम में। सर इसमें होता है चेयरमैन। कम ऑन सर, इसमें क्या होता है? चेयरमैन। सर जैसे यहां प्रेसिडेंट पढ़ा था सर, यहां प्रेसिडेंट नहीं होता, यहां होता है जी चेयरमैन, यहां होता है चेयरमैन सर। और अदर मेंबर्स सर, वो अदर मेंबर्स कौन है? सेम है जी, जुडिशियल एंड टेक्निकल। अदर्स मेंबर्स कौन कौन है जी? जुडिशियल एंड टेक्निकल। यहां ध्यान से सर, यहां लेटेस्ट अमेंडमेंट आई है, आप लोगों के मॉड्यूल में लिखा है ये 11 मेंबर्स होंगे, 11 मेंबर्स, बट नो, अब अमेंडमेंट आ चुकी है जी, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट को ठीक लगे उतने मेंबर्स हो सकते हैं, as deemed fit notification pass हो जाएगी। इतना समझ में आ रहा है सर? पावर्स एंड फंक्शंस क्या है? बोल रहे सर जो भी पर्सन दुखिया है एनसीएलटी के ऑर्डर से, सर जो भी पर्सन परेशान है एनएफआरए पढ़ा होगा ना ऑडिट्स एंड ऑडिटर्स अकाउंट वाले चैप्टर में, एनएफआरए, एनएफआरए पढ़ा होगा ना सर, एनएफआरए के अगेंस्ट, एनसीएलटी के अगेंस्ट सर जो भी मैटर होंगे कंपनीज एक्ट के सर उनकी अपील देखेगा, उनके ऑर्डर के अगेंस्ट डिसीजन देगा। एंड सर सेक्शन 53 ए, कम ऑन इधर नोट कर लो, सेक्शन 53 ए सर किसका? कंपटीशन एक्ट का। सर पहले क्या होता था जी, पहले सीसीआई के अगेंस्ट अपील जाती थी कॉम्पैट पे। किस सेक्शन में लिखा था सर ये? Section 53 capital A of the competition commission of India, competition act के अंदर लिखा था। लेकिन सर अब कॉम्पैट खत्म हो चुका है सर, अब सीसीआई के अगेंस्ट अपील कहां जाएगी? एनसीएलएटी में। सर अब सीसीआई के अगेंस्ट कहां जाएगी? एनसीएलएटी में, 53 ए सेक्शन में लिखा है। और sir insolvency, bankruptcy, IBC act के भी अब मैटर्स किसके पास आएंगे अपील? एनसीएलएटी में। तो सर एन, अब देखो एनसीएलएटी की पावर देखो, एक बार यहां दोबारा लिख रहा हूं सर, एनसीएलएटी की पावर देखो सर, कंपनीज एक्ट के अंदर जो मैटर है, आईबीसी के अंदर जो मैटर है, और सर लास्ट क्या है जी, इधर ध्यान दो सारा बच्चा, और लास्ट क्या है जी सर, कंपटीशन एक्ट के जो मैटर हैं, उनके अगेंस्ट आएगी एप्लीकेशन। सर कंपनीज एक्ट के अंदर एनएफआरए के अगेंस्ट आएगा और एनसीएलटी से जो भी पर्सन एग्रीव्ड है वो चला जाएगा सर एनसीएलटी के पास। आईबीसी में भी ऑब्वियसली सर एनसीएलटी वाले मैटर्स। कंपटीशन एक्ट में सर कैसे आएगा जी? सर जो भी पर्सन सीसीआई के ऑर्डर से परेशान है सर, वो पहले जाते थे कॉम्पैट पे, लेकिन अब वो अथॉरिटी खत्म हो चुकी है सर, अब वो कहां जाएंगे जी? एनसीएलएटी के पास। Is this okay sir? NFRA की full form national financial reporting authority, national financial reporting authority. समझ में आ गया जी? तो ये एनसीएलएटी की पावर है। सर एक बात ध्यान रखना, यहां लेटेस्ट अमेंडमेंट आई थी सर, पहले यहां 11 मेंबर्स होते थे, बट अब वो काट के अनलिमिटेड मेंबर हो सकते हैं जितने सेंट्रल गवर्नमेंट को ठीक लगेंगे। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूं एक बार अपने नोट्स में। सर ये सारा का सारा समझ में आ गया? आ गया जी सारा का सारा समझ में? देख लो फटाफट से इधर ध्यान लेके आओ सर, बहुत इंपॉर्टेंट था एग्जाम के लिए। कॉम्पोजिशन मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट सर नोटिफाई करेगी ट्रिब्यूनल को जितनी भी उसको सही लगेगी, प्रेसिडेंट और जुडिशियल और एक्स्ट्रा, अ, टेक्निकल मेंबर से मिलके अपनी ड्यूटीज को डिस्चार्ज करेंगे सर। वो जो भी कंपनीज एक्ट में या किसी भी लॉ में उनको पावर दी गई है, और वो किसी भी लॉ का मतलब मैंने आपको बता दिया सर, कंपटीशन एक्ट में, आईबीसी में, जिस भी लॉ में आपको पावर दी गई है। कॉन्स्टिट्यूशन, सेंट्रल गवर्नमेंट ही सर एनसीएलएटी को बनाता है। सर कैसे कैसे होगा? सेम है सर, जैसे वहां प्रेसिडेंट था, यहां चेयरमैन आएगा, जुडिशियल और टेक्निकल मेंबर। सर देखो इधर, इधर ये आपके मॉड्यूल में अमेंडमेंट नहीं है, ये मैं अमेंडमेंट आप लोगों को बता रहा हूं, किसी बच्चे ने नहीं पढ़ी होगी मेरे अलावा। जो मैंने अपनी रेगुलर क्लास में पढ़ाया तो पढ़ाया, मुझे नहीं पता सेल्फ स्टडी वाले बच्चों ने ध्यान दिया कि नहीं दिया। सर पहले ना यहां होता था नॉट एक्सीडिंग 11, एनसीएलटी में 11 से ज्यादा टेक्निकल या जुडिशियल मेंबर नहीं हो सकते थे। बट यस सर ये जो नॉट एक्सीडिंग 11 थे ये ओमिट हो गया है जी। एक मिनट रुकना यार, वो दिक्कत आ गई है पीडीएफ में, एक मिनट यार, एक सेकंड गाइस।
चल गया, चलो। तो पहले, पहले ये 11 नहीं होते थे, मतलब 11 की लिमिट थी, लेकिन अब सर अमेंडमेंट आई, अब सर अमेंडमेंट आई, ये इस पे ना नोट्स पे मेरा चल नहीं पाएगा क्योंकि लिंक है डायरेक्ट नोटिफिकेशन का, अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा ना तो आपका डायरेक्ट वेबसाइट खुल जाएगी वो वाली। ये लिंक है, देखो इस पे ना, इस पे पेन चल नहीं रहा, ये लिंक है, ये लिंक है, ठीक है ना। तो कब ओमिट हो गया जी? ओमिट हो गया सर ये कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 ने इसको ओमिट कर दिया सेकंड, ट्वेंटी सेकंड जनवरी वाले दिन, और अब ये 11 की लिमिट नहीं है, जितना भी सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे उतना अपॉइंट कर सकती है। सर क्यों अपॉइंट करेगी? For hearing appeals against order of the tribunal, NFRA इस एक्ट के अंदर, और जो भी डिसीजन डायरेक्शंस 53 ए में कंपटीशन एक्ट के अंदर जो भी दी जाएगी उसके अगेंस्ट। अब देखना सर बेंचेस, ये बात और ध्यान से यार, ये बात बहुत ध्यान से सुन लो सर, ये ना हमारे सिलेबस में आईसीएसआई ने सर, क्योंकि उस टाइम ये सेक्शन ही नहीं था, और मुझे लगता है आईसीएसआई ने सर ये ना मॉड्यूल को रिवाइज ही नहीं किया अब तक। सर ये ना पहले दो हजार ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2021 वाले दिन सर ये सेक्शन न्यूली इंसर्ट हुआ है sir, inserted section four, four one eight A. Sir ये ना आपके मॉड्यूल में नहीं होगा सर, ये लेटेस्ट अमेंडमेंट है सर, ये पता नहीं आईसीएसआई का कब मत्था घूमेगा और एग्जाम में पूछ बैठेगा। सर ये जब इंसर्शन 2 साल पहले हो चुका है 2021 में, तो सर ये आना चाहिए था ना अब तक, चाहे सप्लीमेंट में डाल देते हो आप, आपने मॉड्यूल भी रिवाइज किया, आना चाहिए था। बट सर मैं चाहता हूं आप लोगों को ये अमेंडमेंट के बारे में पता हो सर, क्योंकि ना बेंचेस हमारे सिलेबस में सिर्फ ट्रिब्यूनल के बेंच है सर, अपीलेट ट्रिब्यूनल के बेंच हमारे सिलेबस में नहीं बताया गया, क्योंकि सर इससे रिलेटेड कोई सेक्शन ही नहीं था। लेकिन बाद में अमेंडमेंट आके अमेंडमेंट 2020 बिल पास हुआ सर, उसने ये 418A नया सेक्शन को इंट्रोड्यूस कर दिया। तो आप बताओ यार, करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो, मुझे बता दो सर। जो ये देखो ये बेंच वाला ये तो है ही है इंपॉर्टेंट, ये तो आता ही है एग्जाम में सर, लेकिन क्या आप सर एनसीएलएटी के बेंच के बारे में पढ़ना चाहते हो कि नहीं पढ़ना चाहते हो, एक बार मुझे बता दो सर। आईसीएसआई ने मॉड्यूल में नहीं डाला है, बट हाँ ये आ चुका है, अमेंडमेंट आ चुकी है सिलेबस वहां, और आईसीएसआई बोलता है 6 महीने पहले की सारी अमेंडमेंट हम पूछ लेंगे, आप हमारे ऊपर डिपेंड होके मत रहना। बेंचेस ऑफ ट्रिब्यूनल तो ठीक है, आपने पढ़ा होगा, आपके मॉड्यूल में भी होगा, बट अब है ना अपीलेट ट्रिब्यूनल 419 नहीं 418A, 418A पढ़ना है सर। देखो ये आप लोगों को ना और बच्चों से एक अलग अलग करेगा, बहुत ध्यान से पढ़ना है फिर, अगर पढ़ना है तो बहुत ध्यान से।
चाहे मॉडल खोल के देख लो यार, मुझे तो कहीं नहीं दिखा ये सेक्शन। पर चलिए, बोलते जो बेंच अपनी पावर कैसे एक्सरसाइज करेगा एनसीएलटी, अभी मैंने आपको बताया था ना थ्रू बेंचेस, बेंच बना के, ऐसे ये भी अपनी बेंच बना के करेगा। बोलते अपनी पावर कैसे एक्सरसाइज करेगा एनसीएलटी, देखिए बोलते power of the appellate tribunal may be exercise. देखो वर्ड लिखा है मे, इस वर्ड पे फोकस करना, वर्ड लिखा है may be exercised by the benches thereof to be constituted by the chairperson. Sir दो बातें यहां से सीखने के लिए मिली। पहली बात तो चाहे तो मे बेंच बना ले और चाहे तो बिना बेंच के भी कर सकता है। दूसरी बात सर, वो बेंच किसने बनाए होने चाहिए? सर चेयरमैन ने। सर जो भी चेयरपर्सन ने, चेयरमैन ने बेंच बनाए हैं सर, उनके थ्रू वो अपनी पावर को एक्सरसाइज कर सकता है। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ रही है? दो बातें क्या पकड़ी सर? पहली बात तो चाहे तो खुद से भी कर ले, चाहे तो बेंच बना के। और याद रखना बेंच का मतलब होता है दो जजेस, बेंच का मतलब होता है टू जजेस, एक्सेप्शन आएगी बट बेंच का मतलब होता है दो। तो सर वो किसने बनाया होना चाहिए वो बेंच? सर जो चेयरपर्सन ने बेंच बनाया है। और सर जो बेंच बनाया जाएगा ना उसमें एक जुडिशियल मेंबर होगा और एक टेक्निकल मेंबर होगा। इतना समझ में आ गया? बट इस वर्ड पे फोकस करना मे। और बेंच किसने बनाया? चेयरमैन ने। चेयरमैन सुओ मोटो बेंच बना रहा है सर, किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है चेयरमैन को, सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है जिसने आपको बनाया। देखिए जी इधर, इधर ध्यान दो सर। दूसरी बात क्या समझ में आई हमारे को यहां sir? Benches of the appellate tribunal shall ordinarily कहां कहां सिट करेंगे सर? सर न्यू दिल्ली में। यूजुअली सर न्यू दिल्ली में एनसीएलएटी बैठता है, न्यू दिल्ली में यूजुअली। बट अगर कहीं पे और ज्यादा स्पेशल जरूरत हुई तो सेंट्रल गवर्नमेंट वहां भी आपके लिए एक बेंच बना सकता है, लेकिन अपने आप से नहीं बनाएगा। किससे पूछ के, किससे पूछ के बनाएगा सर वो bench? In consultation with the chairperson. कौन बनाएगा? तो सीजी बनाएगा सर, चेयरपर्सन से पूछ के। कहीं स्पेशल बेंच बनाना है सर तो चेयरपर्सन से पूछ के वो बेंच बना देगा। और कहां बैठते हैं ऑर्डिनरली? न्यू दिल्ली। शेल मतलब यूजुअली वे न्यू दिल्ली में बैठते हैं। इतना समझ में आ गया? इतना हर बच्चे को समझ में आ गया? बिल्कुल लड्डू सा था, और भी है बट जितना रेलेवेंट है मैंने आपको करवा दिया। समझ में आया? एक बार मुझे बता दो सर इतना समझ में आ गया? देन मैं आगे बढ़ता हूं जी।
सर ये देखना थोड़ी थोड़ी ना डिफरेंसेस दिखेंगे आपको दोनों में। सर यहाँ नंबर ऑफ बेंचेस कितने होंगे सर ट्रिब्यूनल के? बोल रहे जितने भी, जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट को ठीक लगेंगे उतना नोटिफाई कर देगा। सर वहाँ किसको नोटिफाई करने थे? चेयरपर्सन को। सर यहाँ किसको नोटिफाई करने हैं? Central government. बात समझ में आ गई पहला पॉइंट, तो ये डिफरेंशिएट क्लियर करना है। दूसरा principal bench and tribunal. Sir यहाँ तो कोई ऐसा नहीं था ना प्रिंसिपल बेंच वाला, सर यहाँ तो कोई प्रिंसिपल बेंच और डिफरेंट बेंच की बात नहीं हुई थी। बोल रहे सर यहाँ दो बेंचेस में डिवाइड होगा, प्रिंसिपल बेंच वो जहाँ सर प्रेसिडेंट बैठता है, सर यहाँ चेयरमैन का तो सीन ही नहीं है ना सर, ऐसा बेंच जहाँ प्रेसिडेंट बैठता है वो प्रिंसिपल, और अदर बेंच मतलब है। सर प्रिंसिपल बेंच कहाँ होगा? न्यू दिल्ली में। देख लो, principal bench of the tribunal shall be at New Delhi, shall be at New Delhi. Thank you Sachin, thank you यार। Which shall be presided over by the president. बताया सर आपको, तो प्रिंसिपल बेंच का मतलब सर वो बेंच जिसमें आपका प्रेसिडेंट बैठता है और जो न्यू दिल्ली में होगा। देखो वर्ड क्या लिखा है, शैल बी। सर यहाँ क्या लिखा था? कोई भी बेंच, ऐसा कोई बेंच नहीं था, ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी कुछ भी नहीं था सर, ऐसा कुछ भी नहीं था, तो ऑर्डिनरी। बात समझ में आ गई सर? और ध्यान से देख लो, powers of tribunal. Sir tribunal अपनी पावर को एक्सरसाइज कैसे कर सकता है? हाँ शैल का मतलब मैंडेटरी होता है भानु, शैल का मतलब मैंडेटरी होता है जी। सर पावर देखो वहाँ मैंने क्या बताया था, पावर्स कैसे एक्सरसाइज करेगा एनसीएलटी, चाहे तो may be exercised by the benches, चाहे तो इंडिविजुअली, चाहे तो एक्सरसाइज बाय द बेंचेस। लेकिन यहाँ क्या लिखा है, the powers of the tribunal shall be exercised by the benches. मतलब एनसीएलटी को कोशिश यही करनी है सर वो बेंचेस के थ्रू ही अपनी पावर को एक्सरसाइज करे, शैल, जिसमें दो मेंबर होंगे, जिसमें से एक जुडिशियल होगा और अदर टेक्निकल होगा। समझ में आ गया? यहाँ है शैल, वहाँ था मे। और देखो ध्यान से, एक्सेप्शन है जी इसकी। हाँ लेकिन अगर एनसीएलटी को ऐसा लगता है ज्यादा बड़ा मैटर नहीं है, इसको एक मेंबर से भी काम चल जाएगा, सिंगल मेंबर बेंच भी बना सकता है सर, सिंगल जज भी मेंबर बन सकता है। Competent for the member of the tribunal authorized in this behalf to function as bench consisting of, लेकिन वो सिंगल जो बेंच होगा ना वो जुडिशियल मेंबर से बनेगा जी, जुडिशियल से सर, वो टेक्निकल मेंबर से नहीं बन सकता, नो, सिर्फ जुडिशियल मेंबर से सिंगल मेंबर बेंच जज बनेगा। अब देख लो सर, मान लो उसने, उसको ऐसा लगा कि सिंगल मेंबर बेंच से काम चल जाएगा और एनसीएलटी ने सिंगल, एनसीएलटी ने single member bench judicial member से काम करना शुरू कर दिया। लेटर सर बाद में उसको ऐसा एहसास हुआ, नहीं सर मैटर तो बड़ा संगीन था और मैं तो सर इसको नहीं मैं वो कर सकता, सर मैं तो इसको क्या कहते हैं नहीं कंटिन्यू कर सकता, तो उसने क्या किया लेटर, सर उसने क्या किया जी, later if at any stage of the hearing of any such case or matter it appears to the member that the case or matter is of such a nature that it ought to be heard by the principal bench, तो सर वो उस मैटर को क्या कर देगा, ट्रांसफर कर देगा ऐसे बेंच में जहाँ दो मेंबर होंगे, एक जुडिशियल और एक टेक्निकल, वहाँ ट्रांसफर कर देगा, और वो उसके बाद वो केस कहाँ कौन डिसाइड करेगा, वो बेंच। अगर किसी भी स्टेज पे उसको ऐसा लगता है कि नहीं सर, एट एनी स्टेज कि नहीं सर मैं कैपेबल नहीं हूँ सर, मैटर संगीन है, दो मेंबर्स को ही देखना चाहिए, तो दो मेंबर देखेंगे। पहली बात डबल बेंच मैंडेटरी। चल उसको लगता है सिंगल से काम चलेगा तो सिंगल जुडिशियल होना चाहिए सर वो। फिर उसको बाद में किसी भी स्टेज पे ऐसा लगता है नहीं सर मैटर गलत जा रहा है सर, तो दोबारा से बेंच को ट्रांसफर कर। अब यूजुअली बेंच का डिसीजन कैसे देखा जाता है सर, मेजोरिटी से। अब दो मेंबर का बेंच होगा तो मेजोरिटी क्या होगी, दोनों के दोनों। पर समटाइम्स देखो यूजुअली कैसे होगा सर, एज पर मेजोरिटी। अगर मेजोरिटी बन गई, पॉसिबल है, मान लो तीन जजेस का बेंच है या चार का बेंच है, तो मेजोरिटी मतलब दो, ठीक है जी। बट अगर मेजोरिटी नहीं बन पा रही है, डेडलॉक फंस गया सर, दो ही जजेस का बेंच था, ओनली टू का था, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, डेडलॉक फंस गया, तो सर वो मैटर कहाँ ट्रांसफर कर देंगे सर, उस मैटर को लिख के कि सर इन इन पॉइंट पे हमें दिक्कत आ रही है सर, उन मैटर्स को लिख के प्रेसिडेंट को दे देंगे, देन प्रेसिडेंट उस मैटर को देखेगा क्या करना है। समझ में आ गया जी, समझ में आ गया पूरा का पूरा सर। वहाँ एनसीएलएटी चाहे तो बेंच से, यह है शेल सर, यहाँ सिंगल बेंच भी हो सकता है, प्रोवाइडेड प्रोवाइजो है सर, इसका एक्सेप्शन है सर, लेकिन अगर बाद में उसको लगता है कि नहीं सर मैटर संगीन था तो वो ट्रांसफर भी कर सकता है। मेजोरिटी से मिलकर डिसीजन होगा, अगर मेजोरिटी नहीं बन पा रही है तो सर प्रेसिडेंट के पास मैटर को ट्रांसफर कर देंगे, प्रेसिडेंट जो फाइनल करेगा मान लेंगे। समझ में आ गया जी पक्का सर? मेन मेहनत का काम हो चुका है हमारा, सारा मेहनत का काम हो चुका है जी, मेहनत का काम हो चुका है। कोई डाउट किसी बच्चे को अब तक जितना मैंने पढ़ाया है इस कंटेंट में, आगे की बातें मत करना, कभी पता लगे और फालतू बातें पूछो, वो आपका कंपनी लोगों का मैटर है। फिलहाल बताओ क्या आप लोगों का इतना हुआ कंप्लीट? यार ये पॉइंट मैं सारा तो रिपीट नहीं करूँगा, जो पर्टिकुलर पॉइंट में आपको दिक्कत होगी तो मैं कर दूँगा, अदरवाइज आप बाद में वीडियो देख लेना जी। चलिए Order of the tribunal, sir tribunal है ना अपना order reasonable opportunity of being heard देगा, दोनों पक्षों की बातें सुनेगा, उसके बाद ही पास करेगा। ये ध्यान से सुन लो, ये तो इजी सा था, दोनों पक्षों की बातें सुनना, principle of natural justice. Power of rectification, अगर पार्टीज आपके पास एप्लीकेशन लगाती हैं दो साल के अंदर अंदर जब से ट्रिब्यूनल ने ऑर्डर दिया है कि सर आपसे कोई एरर हो गया, कोई मिस्टेक हो गई जो साफ साफ पता लग रहा है सर रेक्टिफाई करनी पड़ेगी आपको, अपेरेंट फ्रॉम द रिकॉर्ड है, मतलब साफ साफ देखने में लग रहा है सर एनसीएलटी से ऑर्डर देने में कोई गलती हो गई, अर्थमेटिकल एरर, क्लरिकल एरर, कोई मिस्टेक हो गई सर, तो अमेंड कर सकता है सर, और अपने खुद के ऑर्डर को जो उसने पहले पास किया था, अगर दो साल के अंदर अंदर नोटिफिकेशन उसके पास आ गई, नोटिस आ गया, एप्लीकेशन आ गई, तो सर उसको अमेंड कर देगा। बट अगर उस मैटर के ऊपर अपील चली गई थी तो नहीं करेगा। इन जनरल अमेंडमेंट पॉसिबल है, बट अगर उस मैटर के ऊपर अपील चली गई थी सर, अपील कौन से सेक्शन में जाती है एनसीएलटी पे, 421 में, तो नहीं कर सकता सर, अदरवाइज कर देगा। ट्रांसफर वाला सर देखो, पहले तो उसको लगा मैं खुद खतरे का खिलाड़ी बन जाऊंगा, सिंगल मेंबर बेंच जो जुडिशियल मेंबर है मैं देख लूंगा मैटर, बट बाद में किसी टाइम उसको जब मैटर उसके सामने आया था, अपील उसके सामने आई, उसको ऐसा लगता है नहीं यार मैं नहीं देख पाऊंगा, मैटर ऐसा है जो टेक्निकल नेचर का है, जो जिसकी मेरे पास स्किल्स ही नहीं है, तो वो बीच में इस यार खतरों खिलाड़ी ना बनते हुए सर वो अपनी गलती मान के एक तरह से बेंच को बोल देता है सर ये मैटर मैं ट्रांसफर करता हूं बेंच के पास, जहां एक जुडिशियल और एक टेक्निकल मेंबर होगा, तो वो डिसाइड करेगी आगे इस मैटर को। और वो बेंच कौन बनाता है सर, प्रेसिडेंट। मैं आपको आगे के लिए बता दूं, प्रेसिडेंट बताएगा इस बेंच के पास ये मैटर जाना चाहिए। ये समझ में आ गया पावर ऑफ रेक्टिफिकेशन। अगर दो साल के अंदर अंदर आपके पास एप्लीकेशन आ गई तो आप अपनी गलती को सुधार सकते हो, आप अपनी मिस्टेक, अपने ऑर्डर की मिस्टेक को ठीक कर सकते हो, अमेंड कर सकते हो। बट अगर उस चीज के ऊपर अपील जा चुकी थी तो आप नहीं कर सकते। Is it okay sir? Order की कॉपी दोनों पार्टीज को जाएगी, दोनों पार्टीज को एक एक कॉपी सेंड करनी पड़ेगी। अपील इंपॉर्टेंट है जी, बट इसके लिए मैंने एक प्यारा सा चार्ट बनाया है, आपको यहां नहीं पढ़ना, ये देख लो सर। अगर कोई भी एनसीएलटी से परेशान है, लाजवाब यार, बहुत सोच समझ के चार्ट बनाया था, मजा आ जाएगा आप लोगों को। ट्विंकल वैसे तो ना लो ने स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं लिखा कि वो खुद से भी रिवाइज कर सकती है, बट यस वैसे सुओ मोटो इनहेरेंट पावर होती है ट्रिब्यूनल्स के पास, वो कर सकती है, बट यहां देख के यही लग रहा है कि बस एप्लीकेशन आएगी तभी कर सकती है। तो जो बंदा एनसीएलटी के ऑर्डर से परेशान है वो फर्स्ट अपील लेके 45 दिन में फर्स्ट अपील लेके एनसीएलटी के पास जा सकता है। सेक्शन 421 ये बोलता है। फर्दर एक्सटेंशन मिल जाएगी ऑन सफिशिएंट ग्राउंड सर, 45 दिन की और मिल जाएगी। तो 45 प्लस 45 90 दिन का टोटल टाइम होगा। सफिशिएंट ग्राउंड पे मिलेगी लेकिन अदरवाइज नहीं मिलेगी।
सर जो बंदा एनसीएलएटी के ऑर्डर से परेशान होगा सर वो फाइनल अपील सर वो हाई कोर्ट पे नहीं जाएगा। कभी आप बोल दो सर हाई कोर्ट पे, नो, एनसीएलएटी को हाई कोर्ट के बराबर माना गया। देखो ये पावर इस तरीके से चलेगी कंपनियों में, एनसीएलटी के अगेंस्ट एनसीएलएटी, फिर सुप्रीम कोर्ट। सर जो ऑफेंसेस हैं यानी जो क्रिमिनल मैटर हैं वो जाएँगे पहले SPECIAL COURT पे, SPECIAL COURT के बाद जाएँगे हाई कोर्ट पे, फिर जाएँगे सुप्रीम कोर्ट पे। तो ऐसे चलता है सर ये। इसको अगर कहीं आपको बनाना है तो पिक क्लिक करनी है तो जरूर कर लेना यार। ये अगर आपको ये समझ में आ गया ना तो आपको सारा फंडा एग्जीक्यूटिव का समझ में आ गया सर, लो का, कंपनी लो का सारा का सारा फंडा समझ में आ गया आपको। ये SPECIAL COURT is equal to district court माना गया, district and session court, and उसके ऊपर जाता हाई कोर्ट। तो SPECIAL COURT को अप टू डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक की पावर है, एनसीएलटी को भी सर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक के लेवल की पावर है, एनसीएलटी को हाई कोर्ट के लेवल की पावर दी गई है, एंड सुप्रीम कोर्ट तो सर वो पर ही है। तो 60 डेज का टाइम है सर सुप्रीम कोर्ट में जाने का, फर्दर 60 डेज की एक्सटेंशन मिल जाएगी सुप्रीम कोर्ट। एक बात और मैं बता दूँ, एनसीएलटी में और एनसीएलएटी में इंग्लिश में हियरिंग चलती है, इंग्लिश में। यहां हमारा हिंदी प्रस्ताव लेके नहीं जा सकते, इंग्लिश में हियरिंग चलती है। सर यहां ना ट्रिप्लिकेट कॉपी लगती है, 3 कॉपीज, जैसे मैंने सूट में बताया ना डुप्लीकेट, सर यहां इंग्लिश में जाएगा 3 कॉपी लगेगी। अगर कोई मान लो आपकी लोकल भाषा है तो आपको ट्रांसलेटेड कॉपी देनी पड़ेगी, ट्रांसलेट करके इंग्लिश में, और उसको दोनों पार्टी सर्टिफाई करेंगे, हाँ सर जो इंग्लिश में लिखा है सही लिखा है, सही के सिवा कुछ नहीं लिखा है। अरे वो करना है उसके, रुक तो जाओ उसमें। क्वेश्चन ऑफ लॉ के ग्राउंड पे जा सकते हो आप सुप्रीम कोर्ट में, ओनली क्वेश्चन ऑफ लॉ। समझ में आ गया जी? तो 60 प्लस 60 120 इन टोटल, बट ये सफिशिएंट ग्राउंड पे एक्सटेंशन मिलेगी। लास्ट क्लास में पढ़ा था ना लिमिटेशन एक्ट, ऐसे नहीं देंगे, सफिशिएंट ग्राउंड पे ही कॉन्डोनेशन ऑफ डिले मिलेगी, क्योंकि लिमिटेशन एक्ट के सेक्शन 5 मैंने आपको बताया था condonation of delay sufficient cause, वो हर केस में नहीं, सफिशिएंट कोज में ही मिलेगा। तो देख लो सर, फर्स्ट अपील एनसीएलटी पे जाएगी, एनसीएलटी सॉरी। अगर आपने कंसेंट, आपने पार्टीज ने म्यूचुअली डिसाइड करके एनसीएलटी से ऑर्डर लिया था तो आप अपील में नहीं जा सकते, कंसेंट ऑर्डर पे अपील में नहीं जा सकते हो। लिमिटेशन पीरियड आपको बता दिया सर 45 दिन का होगा, एक्सटेंशन आपको बता दिया सर फर्दर 45 दिन की होगी, लेकिन जब, जब आप सफिशिएंट कोज होगा जी। <laughs> वो साइन करके देंगे, कम्युनिकेशन गैप होगा। कैसी बच्चों वाली बात कर रहे हो नलायक भानु, पार्टी साइन करके देंगे, हाँ इंग्लिश में जो ट्रांसलेशन में है वो बिल्कुल सही है। और सर अपीलेट कोर्ट मतलब अब एनसीएलटी क्या करेगी सर, जैसे ही उसके पास अपील आई दोनों पक्षों को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, उनकी बात को सुना जाएगा। फाइनली या तो सर लोअर कोर्ट एन, एन, उसका एनसीएलटी का ऑर्डर कंफर्म कर देगी, सही है मैं आपके ऑर्डर के साथ हूं सपोर्ट, या थोड़ा सा चेंज कर देगी, या सर बिल्कुल कैंसिल करके अपना नया ऑर्डर पास कर देगी एज अ अपील। सर दोनों पार्टीज को एक एक कॉपी जाएगी, यानी एक एनसीएलटी को भी कॉपी जाएगी और दोनों पार्टीज को भी कॉपी जाएगी। अपील में सर ध्यान रखना एनसीएलटी के पास भी कॉपी जाती है, और पार्टीज के पास भी कॉपी जाएगी जो भी डिसीजन आएगा। अब सर यूजुअली 422 क्या बोलता है सर? 422 ये 421 था सर, कितने दिन में ट्रिब्यूनल को या एपिलेट ट्रिब्यूनल को कितने दिन में सर डिसीजन देना है, कितने दिन में सर अपना फाइनल डिसीजन देना है? कम ऑन गाइस, बोलते सर चाहे ट्रिब्यूनल के पास केस आया हो, चाहे एपिलेट ट्रिब्यूनल के पास अपील आई हो, सर दोनों ही अपना बेस्ट पॉसिबल वे देंगे sir, best to the extent possible, बोलते हैं expeditiously to the extent possible sir. Sir अपने बेस्ट एफर्ट लगाएँगे मैटर को सुलझाने में, अपील को सुलझाने में, बट फिर भी 3 महीने के अंदर अंदर सर वो कर देंगे। बट इन केस अगर वो नहीं कर पाए, 3 महीने के अंदर अंदर डिस्पोज ऑफ नहीं कर पाए केस को, एप्लीकेशन को, अपील को, तो सर पहली बात तो अपना रीजन लिखेंगे सर क्यों नहीं कर पाए, वजह क्या रही सर, ज्यादा मैटर कैसा था, उसका रीजन लिख लो। अरे बताया तो मैंने कि आपस में थोट वो हो जाते तो फिर प्रेसिडेंट के पास या चेयरपर्सन के पास जाता है मैटर, ये बताया तो था। अगर इन केस वो डेडलॉक फंस जाए, इक्वल, इक्वली डिवाइडेड, एक हां और एक ना, डेडलॉक फंस गया तो प्रेसिडेंट के पास भेज दो, अपील में सेम चेयरपर्सन के पास भेज दो। तो सर बोल रहे हैं प्रेसिडेंट या चेयरपर्सन क्या करेंगे सर इस केस में, कंसीडर करेंगे जो फैक्ट आपने लिख के दिए हैं एंड आपको सर फर्दर टाइम पीरियड एक्सटेंड करके दे देंगे, लेकिन वो 90 दिन से ज्यादा का नहीं होगा। पहले कोशिश करो सर 3 महीने में सर, उसके बाद टाइम पीरियड दिया गया 90 दिन का, देन उसके बाद आपको 90 दिन की एक्सटेंशन मिल सकती है सर, 90 डेज की। कौन देगा? प्रेसिडेंट एनसीएलटी को देगा, चेयरमैन एनसीएलटी को देगा। समझ में आ गया? और वही सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको जाना है तो 423 बोलता है 60 दिन में चले जाओ सर, किसी भी क्वेश्चन वो लो पे, फैक्ट पे नहीं, लो पे, 60 दिन की फर्दर एक्सटेंशन मिल जाएगी जी। सर ये आपको बता ही दिया सर। प्रोसीजर क्या होगा सर? सेक्शन 424 बोलता है प्रोसीजर। सर अपने खुद का प्रोसीजर लिखेंगे, ये बाउंड नहीं है सीपीसी को सर, सिविल प्रोसीजर कोड के प्रोसीजर के ऊपर बाउंड नहीं है, अपना खुद का प्रोसीजर लिखेंगे। सर पावर क्या है? सेम पावर है सर जो सिविल कोर्ट के पास है, सिविल अगर कोई भी सूट आता है तो ट्राई करने की, वो सारी पावर एनसीएलटी या एनसीएलटी के पास दी गई है। सर एग्जीक्यूशन आपको पता है ना, डिक्री को जैसे एग्जीक्यूट करते हैं ऐसे एनसीएलटी के ऑर्डर को, इंपॉर्टेंट है इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। सर एनसीएलटी के ऑर्डर को एग्जीक्यूट कैसे होता है? सर एनसीएलटी, जिस एनसीएलटी ने और एनसीएलटी ने वो ऑर्डर दिया है, वो ऑर्डर दिया है, एक मिनट यार, सर जो भी कोर्ट होगी उसकी जुरिडिक्शन में वो उसके उस ऑर्डर को क्या कर देगी, एग्जीक्यूट, मतलब एक तरह से उसके ऊपर ऑथोराइज कर देगी, हाँ आपका ऑर्डर वैलिड है। सर अगर वो ऑर्डर आया कंपनी के अगेंस्ट, सर अगर कंपनी के अगेंस्ट ऑर्डर आया है तो जिस जहाँ कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस सिचुएटेड है उस जुडिक्शन में जो भी कोर्ट होगी ना, सिविल कोर्ट होगी, सर वो कोर्ट क्या करेगी, आपके ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर देगी, एग्जीक्यूशन। बट अगर अदर देन कंपनी है सर, इंडिविजुअल है, तो जहाँ वो वॉलेंटरली रहता है, खुद से अपना बिजनेस करता है, अपना प्रोफेशन करता है, सर वहाँ उसके एरिया में जो भी कोर्ट होगी वहाँ से आप एग्जीक्यूट करवा सकते हो, ठीक है ना। 90 डेज कब से? जिस दिन आपके 3 मंथ खत्म हुए हैं उस दिन से 90 डेज का एक्सटेंशन। आपको 3 महीने से पहले ही बताना पड़ेगा सर हम पूरा नहीं कर पाएँगे, आप कुछ कर लो, तो इन टोटल 90 डेज का एक्सटेंशन मिलेगा। सर जितनी भी प्रोसीडिंग्स ट्रिब्यूनल या अपीलेट ट्रिब्यूनल के सामने होंगी उसको बोल देंगे जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, उसको बोल देंगे जुडिशियल। बच्चों वाली चीज है, जस्ट एक रीडिंग पोर्शन है, ये पढ़ते रहना। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, जैसे हाई कोर्ट की अगर कोई अवहेलना करता है ऑर्डर की, तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट में जैसे वहाँ सजा दे सकता है, ऐसे एनसीएलटी या एनसीएलएटी भी सजा दे सकती है। सर लीगल रिप्रेजेंटेशन का राइट कोई भी कंपनी के बिहाफ पे उसका company secretary, chartered accountant, cost accountant, legal practitioner या कोई भी ऑफिसर। अब सर ऑफिसर में तो कंपनी सेक्रेटरी इन एम्प्लॉयमेंट भी आ सकता है, सर वो अपनी कंपनी को एनसीएलटी या एनसीएलएटी के सामने रिप्रेजेंट कर सकता है। सर ये आपके पास अधिकार है, right to legal representation, section 432, important exam में आ सकता है। देखो एग्जीक्यूशन का मतलब होता है जो भी ऑर्डर दिया है ना एनसीएलटी ने या अपीलेट ऑर्डर दिया है एनसीएलटी ने, उसको ठप्पा करवाना, उसको साइन लगवाना कि यस वो लीगली एनफोर्सेबल है। तो सर आप है ना, अगर वो कंपनी के अगेंस्ट है तो जहाँ कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस है वहाँ चले जाओ। अगर सर वो किसके अगेंस्ट है, इंडिविजुअल के अगेंस्ट है, तो जहाँ इंडिविजुअल रहता है, जिस एरिया में रहता है, उसकी कोर्ट के पास आप उस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करवा सकते हो। सर लीगल रिप्रेजेंटेटिव सर कोई भी बन सकता है कंपनी के बिहाफ पे, CS। सर ये बात हो रही है PCS, practising CS, practising cost accountant, chartered accountant, company secretary, legal practitioner या एनी ऑफिसर। अब एनी ऑफिसर मींस तो सर डायरेक्टर भी ऑफिसर्स होते हैं, who are covered under section 2 clause 59। Officer की डेफिनेशन में तो CS भी आता है, तो CS इन एम्प्लॉयमेंट भी कंपनी के बिहाफ पे रिप्रेजेंटेटिव बन के जा सकता है। समझ में आ गया जी? मुझे एक बार यहाँ तक बता दो, सब बच्चों को समझ में आ गया? फिर ज्यादा देर का काम नहीं रहा सर, 10-15 मिनट हद मारा मैंने, वही 40 मिनट बोला था, 30 मिनट हमारी हो गई है सर उन बातों से, 10-15 मिनट हद मारा सर हमारा रह गया, फिर वो हम लोग कंप्लीट करते हैं।
अगर कोई डाउट है तो मुझे अभी बता दो, वरना फिर मैं आगे बढ़ता हूं, 10-15 मिनट में हमारा आज का पूरा हो जाएगा। सर बहुत लंबा चैप्टर था, ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, अपने एंड पे कोशिश किए सारे केस लॉज को, सारे पॉइंट्स को, सब इंपॉर्टेंट आप लोगों को करवाना, विद अमेंडमेंट करवाना, अपने एंड पे पूरी कोशिश की है। क्लियर? चलिए, तो कैसे अपील प्रेजेंट करनी है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। सर ट्रिप्लिकेट, 3 कॉपी जाएंगे सर, 3 कॉपीज जाएंगी। आप इन पर्सन भी लेके जा सकते हो, आप अपने ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव को भी भेज सकते हो, आप अपने एडवोकेट को भी। सर अभी तो बता के हटाऊं ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव कौन हो सकता है, सीए, CS, सीएमए। आप खुद से भी जा सकते हो और आप अपने एडवोकेट को भी भेज सकते हो। बट ध्यान रखना, अगर आप किसी ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव को भेजते हो तो सर आपको देना पड़ेगा उसको साथ में ऑथोराइज करके मेमोरेंडम ऑफ अपीयरेंस। सर आप एक तरह से का अथॉरिटी लेटर लेके जाओगे सर, वो साइन करके आप कोर्ट में लेके जाओगे। सर देखो मुझे एनसीएलटी में, एनसीएलटी में लेके जाओगे, मुझे ऑथोराइज किया गया मेरे क्लाइंट के द्वारा। और अगर सर आप एडवोकेट हो तो वकालतनामा यह आपको लेके कोर्ट में जाना पड़ता है, और साथ में एफिडेविट तो होता ही होता है सर। सर प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में जाएगा, प्रिस्क्राइब्ड फीस जाएगी, और कहां फाइलिंग काउंटर पे, हर, हर ट्रिब्यूनल में, हर कोर्ट में फाइलिंग काउंटर होता है जहां रजिस्ट्री होती है, जहां आपके सारे डॉक्यूमेंट को रजिस्टर करके सा-, साइन करके आपसे कलेक्ट किया जाता है। कोई भी पर्सन अगर इसका कंप्लायंस नहीं करेगा तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिफ्यूज कर दी जाएगी इस ग्राउंड पे कि आपने नहीं माना। Accompanied by certified document. Sir इन डॉक्यूमेंट्स को साइन करेगा या तो ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव या उनका एडवोकेट। ठीक है जी। जॉइंट पिटीशन, अगर आपका sir cause of action same है, सर अगर आपका रिलीफ सेम है, तो सर अगर एनसीएलटी या एनसीएलएटी चाहे तो सर आपकी एप्लीकेशन को जॉइंटली भी कर सकता है, आपकी एक ही मल्टीपल एप्लीकेशन को एक जगह मर्ज कर सकता है। सर आज का चैप्टर बहुत इजी है, इजी है। सोनम सिंह, स्ट्रीम एंड होने के बाद क्या क्वेश्चन मार्क। सर मैं आज का लेक्चर नहीं देख पाई हूं, मुझे कुछ पूछना था सर, मैंने आज तक SPECIAL COURT वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है, तो क्या मुझे ये लेक्चर देखना, बिल्कुल देखना चाहिए, मैंने बिल्कुल स्क्रैच से करवाया यार लेक्चर, बिल्कुल देखना चाहिए। बोल सकते हैं भानु, वैसे सेम ही बात है।
मोस्ट इंपोर्टेंट मार्क कर लो यार, 2 मिनट शांत हो जाओ सारा बच्चा। मोस्ट इंपोर्टेंट एग्जाम में 2 से 3 बार आ चुका है। सीपीसी से प्रोविजन लिया गया है, पता है सीपीसी में सेक्शन 148 कैपिटल ए में दिया गया है प्रोविजन, सिविल प्रोसीजर कोड। अब कंपनीज एक्ट में वो सेम प्रोविजन, कैविएट का ही नाम वहाँ है, कैविएट का नाम यहाँ है, बट कंपनीज एक्ट में रूल 25 ऑफ एनसीएलटी रूल्स 2016, रूल 25 का नाम दे दिया गया है, बट सिविल प्रोसीजर कोड में 148 कैपिटल ए का नाम दिया गया कैविएट। अभी मैं बताऊँगा इसको, सारा बच्चा शांति से 2 मिनट का शांति का दान दो, बस 2 मिनट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अपने दिमाग को शांत करना 2 मिनट के लिए। ये बस ये सुन लो, वो मैंने आपको बताया ना ट्रांसलेट करके इंग्लिश में जाएगा सर, अगर इंग्लिश में होगा तो वेल एंड गुड है, बट अगर इंग्लिश में नहीं हुआ तो सर उसको आप ट्रांसलेट करके इंग्लिश में दोगे और दोनों पार्टीज सर उसके ऊपर साइन करेंगे जब तक मैटर आगे नहीं बढ़ेगा सर, जब तक मैटर के ऊपर हियरिंग नहीं होगी, जब तक दोनों पार्टीज कंफर्म ना कर दे कि हाँ सर जो भी हम बोलना चाह रहे थे इंग्लिश में वही है, ट्रांसलेटेड कॉपी में वही है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, दोनों पार्टीज को कंफर्म करना है। कभी बाद में बोल दो सर ये था मैटर, जज कभी उसके ऊपर अपना दिमाग लगा दे उसके बाद बोल दो सर आप कोई भी इंटरलोकेटरी यानी इंटरमीडिएट एप्लीकेशन लगा सकते हो, वो आपको याद करना होगा, इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है। ये 3-4 चीजों के लिए लगा सकते हो, स्टे ऑर्डर के लिए, डायरेक्शंस के लिए, कंडोनेशन ऑफ डिले के लिए, चौथी चीज इसके लिए और पांचवी चीज इसके लिए, ये पढ़ लेना आप। और जो मैंने अभी आपको पढ़ा है ना, बहुत बढ़िया है, मैंने तो आपको पहले बोला था चैप्टर आपको लर्न हो जाएगा ये साथ साथ ही, क्योंकि बहुत दम लगाया यार, बहुत दम लगाया इस चैप्टर के ऊपर। सब बच्चा ये बोल रहा है ना, मैंने पहले बोल दिया था यार लास्ट में आप सब बच्चा बोल के जाओगे। सर रूल 63 बोलता है जो आप अपने लीगल रिप्रेजेंटेटिव को अगर अपीयर करवाते हो ना अपनी जगह पे, तो वकालतनामा सर आपको पेश करना पड़ेगा अगर एडवोकेट आपके बिहाफ पे आ रहा है। अगर कोई प्रोफेशनल आ रहा है like chartered accountant, cost accountant, company secretary, तो आपको memorandum of appearance. Dress code sir जो उनके एक्ट में, जो उनका एक्ट के अंदर बताया गया, जैसे व-, वकील्स का ब्लैक कोट पैंट, सर हमारा, अ, नेवी ब्लू, तो वो उनको अपना फॉलो करना पड़ेगा। सर अभी दो टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट लिख देना मार्क, मोस्ट इंपोर्टेंट, 1-2 मिनट का ब्रेक है बस, मोस्ट इंपोर्टेंट सर एग्जाम में पूरे डे की मेहनत सर, वो केस लॉज सर, ये SPECIAL COURT और ये कैविएट, मल्टीपल टाइम आईसीएसआई पूछ चुका है। 8 बार अगर अटेम्प्ट हुए तो आठों बार क्वेश्चन आया सर इन तीन टॉपिक से, आठों बार। बिल्कुल जोश में, मजे में, मस्ती, प्लीज कंट्रोल। सर, सर ये एक ना एक पर्सन था, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इधर ध्यान दो सर, ये ना एक पर्सन है, ये मिस्टर, मिस्टर स्टूडेंट है, नहीं सर ये ना एक पर्सन है मिस्टर प्यारेलाल। बहुत ध्यान से यार, बहुत ध्यान से, बिल्कुल शांत होकर प्रोविजन समझना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोविजन है सर। इसको ना तीन बातें मैं बोलूँगा अभी, तीन बातें। सर ये कोई पर्सन है, इसको ना इससे डर है कि यार ये कहीं एनसीएलटी के अंदर मेरे अगेंस्ट कोई पेटिशन या कोई एप्लीकेशन ना लगा दे, किसी भी चीज की पेटिशन एप्लीकेशन। यूजुअली एक बात बोलूं, जो चीज हम स्टार्टिंग में लगाते हैं, देखो मैं आपको ना और अच्छे, और अच्छे से बात बता रहा हूं, दो मिनट अगर आप दोगे तो मुझे। सर पेटिशन ना लगा दे मेरे अगेंस्ट, इनिशियली लगती है पेटिशन, एप्लीकेशन लगती है इंटरलोकेटरी मैटर्स के लिए, बीच में कुछ मैटर्स के लिए केस स्टार्ट हो गया उसके लिए। सर इसको लगता है कि सर कहीं मेरे अगेंस्ट कोई पेटिशन ना आए किसी केस में, सर कोई मेरे अगेंस्ट पेटिशन आए तो उस पेटिशन को एंटरटेन करने से पहले, एंटरटेन करने से पहले यानी टेकन अप, उस पेटिशन को लेने से पहले सर, उस पेटिशन को कंसीडर करने से पहले, मेरी बात ध्यान से समझ लो सारा बच्चा, सर उस पेटिशन को जो पर्सन पेटिशनर, ये मिस्टर पेटिशनर है जी, या इसको एप्लीकेशन मान लो आप, पेटिशन बोल लो, एप्लीकेशन बोल लो, सर ये एप्लीकेंट ने या इस पेटिशनर ने जो एप्लीकेशन या पेटिशनर पेटिशन लगाई है सर, इसको एंटरटेन करने से पहले, इसको कंसीडर करने से पहले, इसको टेकन अप करने से पहले, before taken up, before sir इसके ऊपर एक्शन लेने से पहले, इसको एक्सेप्ट करने से पहले सर आप पहले मुझे सर्व करोगे नोटिस कि सर आपके अगेंस्ट ऐसा कोई एप्लीकेशन पिटीशन आई है, अब देख लो सर, इस सर्व करने की पावर को जो मैंने आपके अगेंस्ट एक जिम्मेवारी बना दी सर, इसको बोलते हैं कैविएट। सर इसको क्या बोलते हैं? Lodging of, lodging of caveat. समझ में आ रही बात सर? ये कितने दिन तक के लिए वैलिड होता है सर? जो मैंने एप्लीकेशन लगाई है कोर्ट में पहले ये सर, इसके इसमें एनसीएलटी में इसके लिए मैंने फीस भी दी है सर। एनसीएलटी एनसीएलटी थ्री फॉर्म में, एनसीएलटी थ्री सी फॉर्म में सर ये एप्लीकेशन जाएगी, प्रिस्क्राइब्ड फीस भी जाती है, बहुत सारे कंटेंट भी जाते हैं, अभी बताऊंगा। सर ये 90 डेज के लिए वैलिड होता है सर ये कैविएट लगना। सर अगर मेरे अगेंस्ट कोई भी एप्लीकेशन, मेरे अगेंस्ट कोई भी पिटीशन आती है तो सर उसको एंटरटेन करने से पहले, टेकन अप करने से पहले मुझे नोटिस सर्व किया जाएगा सर, उसके बारे में प्यारे लाल ने अपने बारे में ये बोला। और सर जो ये एप्लीकेशन उसने कोर्ट इसमें एनसीएलटी में लगाई है ना एप्लीकेशन एनसीएलटी थ्री फॉर्म में, थ्री सी फॉर्म में, एनसीएलटी थ्री सी आपके मॉड्यूल में नहीं है फॉर्म नंबर, मैं बता रहा हूं प्रैक्टिकली क्योंकि किया है तो बता रहा हूं। एनसीएलटी थ्री सी फॉर्म में एप्लीकेशन सर इसकी एक कॉपी, पहली बात तो ये कैसे जाएगा, ट्रिप्लिकेट, सर ये ट्रिप्लिकेट में जाता है सर, इसकी एक कॉपी सर साथ साथ इसकी कॉपी हम पेटिशनर को या एप्लीकेंट को भी सर्व करते हैं, या तो इन पर्सन करेंगे सर उसके एड्रेस पे खुद से जाके देके आएंगे, या सर उसके एड्रेस पे हम कुरियर रजिस्टर्ड पोस्ट से कुरियर करवा देंगे। साथ साथ जैसे कोर्ट में लगाई सर हमने वो नोटिफिकेशन, सर साथ में एक कॉपी हम उसको भी सचेत कर देंगे, सर मैंने अगर तू मेरे अगेंस्ट लेके जाएगा तो पहले मुझे बताना पड़ेगा। इज दिस ओके? इतना समझ में आ गया। अब बहुत पिक्चर भी बाकी है यार। बोलता है मान लो ये तो बात थी सिर्फ एप्लीकेशन की या पिटीशन की, अगर ये पर्सन एनसीएलटी में जाना चाहे तो अपील में, तो मुझे उसके लिए एक सेपरेट अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास सेम एनसीएलटी थ्री सी फॉर्म में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। सर अगर मेरे अगेंस्ट कोई भी अपील भी आती है ना उस मिस्टर अपीलेंट को, फिर सर उस केस में मिस्टर अपीलेंट को भी एप्लीकेशन जाएगी मेरी थ्री सी फॉर्म में। अगर मेरे अगेंस्ट कोई भी अपील आई तो उसको टेकन अप करने से पहले मुझे नोटिस दिया जाएगा। समझ में आ गई बात? सर एक बात मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूं, तो कोई भी एक सिंपल भाषा में कोई भी पिटीशन, कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी अपील अगर मेरे अगेंस्ट आती है तो पहले वो एंटरटेन करने से पहले मुझे उसका नोटिस आएगा। सर इस चीज की मैं आपको एडवांस में फीस दे रहा हूं, इसको बोलते हैं कैविएट। नब्बे दिन तक के लिए वैलिड रहेगा सर, एनसीएलटी थ्री सी फॉर्म में जाएगा, कुछ साथ में डिटेल्स भी हमें देनी होती हैं सर, वो मैं आपकी आपको बताता हूं। अपना फुल एड्रेस आप है ना बैक साइड में, बैक साइड में अपना फुल एड्रेस आप डाल के दोगे कि सर नोटिस जब आप भेजोगे मेरे इस एड्रेस पे भेज देना। बात समझ में आ गई? हाँ सर, एप्लीकेशन यूजुअली ये वर्ड है ना इंटरिम एप्लीकेशन के लिए लगाया जाता है। सर अभी मैटर चल पड़ा है, बीच में अगर आप कोई ऑर्डर लेना चाहते हो, कोई स्टे ऑर्डर लेना चाहते हो बीच में, तो सर यूजुअली इंटरिम एप्लीकेशन लगती है। सर अगर कोई स्टे ऑर्डर भी देना ना, सूट चल पड़ा है, इन बिटवीन अगर कोई इंटरिम एप्लीकेशन के लिए ना कोई जरूरी नहीं होता दूसरे पक्ष की बात सुनना। सर कोई जरूरी है दोनों पक्षों की बात सुने, एनसीएलटी अपने एंड पे भी आंसर दे सकता है। मैं उस मैटर में भी सर एप्लीकेशन लगा सकता हूं कैविएट की। अगर मेरा मैटर चल रहा है सर, बीच में अगर कोई कैविएट मांग रहा है, मतलब बीच में अगर कोई इंटरिम रिलीफ मांग रहा है, तो पहले मेरे से पूछा जाएगा, तो इस चीज को भी। बट प्रोवाइजो बोलता अगर वो स्टे ऑर्डर है तो सर एनसीएलटी के पास, अ, परमिशन है सर, वो चाहे तो ऐसा कर दे, चाहे तो ना करें। सर मिस्टर प्यारेलाल ने बोला है ना सर्व करने के लिए, हाँ मिस्टर प्यारेलाल ने बोला पहले मुझे बता दो, कोई भी अगर आपको डिसीजन लेना है तो, ठीक है ना। बट हाँ एक एक्सेप्शन है सर, यहां बोलता है सर अगर, अगर इधर ध्यान से देखो सर, अगर ट्रिब्यूनल इंटरिम ऑर्डर पास करना चाहे, अर्जेंट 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 था सर वो पास करना, तो कर सकती है, अदरवाइज सर ऐसा नहीं होगा। समझ में आ गया कि आप लोगों को बेसिक जो मैंने आप लोगों को समझाया क्या समझ में आ गया? सर ये देख लो इधर तीन कॉपी जाएंगी सर, कोई भी अपील पिटीशन एप्लीकेशन किसी भी एप्लीकेशन अगर आई तो सर पहले आप क्या करोगे, any person may lodge a caveat in triplicate किसी भी अपील पिटीशन या इंटरिम एप्लीकेशन के लिए दैट मे बी इंस्टीट्यूटेड जो करने वाले हैं बिफोर दिस ट्रिब्यूनल, इस ट्रिब्यूनल के या अपीलेट ट्रिब्यूनल के सामने, by paying a prescribed fees after forwarding a copy. बोला था ना एक कॉपी उसको भेजेंगे रजिस्टर्ड पोस्ट या सर्विंग द सेम एक्सपेक्टेड, जो मुझे लगता है मेरे अगेंस्ट हो सकता है उस पेटिशनर को एप्लीकेंट को भेज देंगे। एनसीएलटी थ्री फॉर्म थ्री सी फॉर्म में जाएगा। क्या क्या चीज डाल के देंगे सर उसके साथ, डिटेल्स, पर्टिकुलर्स, ऑर्डर्स, जिसके अगेंस्ट सर आपकी अपील आई होगी वो सारी चीजें डाल देंगे। अथॉरिटी की डिटेल्स सर जिसके अगेंस्ट अगर कोई अपील आनी है या जिसके अगेंस्ट कोई ऑर्डर या डायरेक्शंस आना है सर उनकी डाल देंगे। एक्सपेक्टेड अपीलेंट वगैरह का नाम डाल देंगे। और ये ना मुझे लगता है बेर एक्ट में, बेर एक्ट के अंदर मिस्टेक है सर, ये मैंने दिया है वे बेर एक्ट में तो एक कहानी बना के दे दी आपको, ये पॉइंटर मैंने बनाए हैं और मुझे लगता है सर मैं गलत भी हो सकता हूं, बेर एक्ट में यहां विच वर्ड लिखा है, यह होना चाहिए विद द फुल एड्रेस। और सर आप अपना फुल एड्रेस डाल के दोगे उसके बैक साइड में कि सर जो भी अपील वगैरह आए तो मुझे सर्व कर दो मेरे इस एड्रेस पे बिफोर द अपील पिटीशन और interim application is taken up. Sir पहले मुझे उसको सर्व कर दो। तो यहां विच वर्ड मुझे लगता है बेर एक्ट में टाइपिंग मिस्टेक है, यहां विद होना चाहिए वर्ड, मेरी इंटरप्रिटेशन है, मैं गलत भी हो सकता हूं। समझ में आ गया हर बच्चे को? और लेकिन इंटरिम एप्लीकेशन भले ही आपकी आ गई, अगर वो अर्जेंट नेचर का है तो एनसीएलटी के पास पावर है सर, इंटरिम ऑर्डर पास कर सकती है, नब्बे दिन के लिए सर ये वैलिड रहेगा। इज दिस ओके? ठीक है जी। और मुझे बताओ कि ये SPECIAL COURT वाला आपको आता है, मैं छोड़ दूं सेल्फ के लिए? ये आता है सेल्फ के लिए छोड़ दूं? इतना मैंने आपको सारा करवा दिया, क्या ये सेल्फ के लिए छोड़ दूं अगर आते हैं तो आपको? अबे भाई तन्नू एनसीएलटी सर्व करेगा जिस चीज का पैसा दे रहे हैं, या एनसीएलटी करेगा सर? सर बोला तो है कि आपको मैं अपना एड्रेस भी दे रहा हूं सर, ट्रिब्यूनल आप उस केस को लेने से पहले या उस अपील को लेने से पहले मुझे सर्व करोगे। ये ही तो पावर है कैविएट की कि आप पहले मुझे बताओगे, अब मेरी भी बात सुनी जाएगी वो एंटरटेन करने से पहले, पहले मैं भी अपने आप को प्रिपेयर कर लूंगा ना। बच्चा बोल रहा है यस सर कर लेंगे, SPECIAL COURT वाला प्लीज आप एक बार सेल्फ कर लेना क्योंकि इजी है, इसमें कोई अमेंडमेंट भी नहीं है। नोट्स मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से दे दिए, एक प्लेन रीडिंग मारोगे तो भी काम चल जाएगा। ठीक है जी, पक्का डन, पक्का इसको पढ़ते रहना यार सेल्फ को, SPECIAL COURT वाले को।
सेल्फ रीड मारोगे तो हो जाएगा, बहुत इजी लैंग्वेज में बना के दिया मैंने, इजी है, एक बार रीड जरूर कर लेना लेकिन, ठीक है। चलिए दोस्तों, सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद यार, गॉड ब्लेस यू ऑल। उम्मीद है ये क्लास आप सबके लिए फ्रूटफुल रही होगी, सबको क्लास से कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा और वो सीखना मुझे लगता है आप लोगों को एग्जाम में जरूर काम आएगा। और मेरी ब्लेसिंग सर, उम्मीद है सर एट प्लस मार्क्स आज की क्लास के बाद आप लोग सिक्योर कर लोगे, ठीक है जी। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, God bless you, good night to all of you guys. अच्छे से पढ़ते जाओ, अब एग्जाम दूर नहीं है, अपना पांचवां गियर लगा दो यार।